हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हमारी सारी टीम मिलकर आपको प्रोवाइड कराते हैं K12 that is kindergarten से class 12 तक हमारे सारे प्यारे बच्चों को पूरी तरह से फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई, पूरी तरह से free of cost videos for all the students of K twelve, यानी कि किंडरगार्टन से class 12 English medium CBSE board वाले बच्चों के लिए पूरी पढ़ाई कराई जाती है दोस्त। आपका हर सब्जेक्ट का पूरा सिलेबस पढ़ाया जाता है, पूरा कोर्स कंप्लीट कराया जाता है। इसी के साथ जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं वो भी सुन लो भाई, हिंदी मीडियम के लिए जो हमारा एक डेडिकेटेड यूट्यूब चैनल है which is Magnet Brains Hindi medium, उस पर जा सकते हो आप सभी हिंदी मीडियम के बच्चे जो क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक पढ़ाई कर रहे हैं, यानी कक्षा छह से कक्षा बारहवीं तक की किसी भी कक्षा में आप पढ़ाई कर रहे हो, आप UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board या फिर दिल्ली बोर्ड, इन पांच स्टेट बोर्ड से रिलेटेड होने चाहिए दोस्त। अगर आप ऐसे बच्चे हैं जो हिंदी मीडियम में हैं, क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक किसी क्लास में पढ़ाई कर रहे हो और इन पांच स्टेट बोर्ड से रिलेटेड हो, तो दोस्त वेट मत करो यार, जल्दी से चले जाओ Magnet Brains के हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल पर और वहां पर अपनी पढ़ाई शानदार तरीके से कंप्लीट कर सकते हो आप, क्योंकि वहां पर भी आपको क्वालिटी एजुकेशन वाले वीडियोस हमारी पूरी टीम प्रोवाइड करा रही है। इंग्लिश मीडियम के बच्चे बार बार बोलते हैं कि सर हमको नोट्स प्रोवाइड करा दो, तो देखो जो भी इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व cbsE वाले, उन सभी को अच्छे से सुन लो भाई, कान खोलकर सुन लो कि आपको बहुत टॉप क्लास नोट्स जो पीडीएफ के फॉर्मेट में, ई बुक्स और E-Notes के फॉर्मेट में आपको प्रोवाइड हम कराते हैं, वो आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं। You can get those notes by visiting our website. आप हमारी वेबसाइट विजिट कर लो जो कि है www.magnetbrains.com। Corner पे लिख कर आएगा Grab E-Notes, क्लिक करना, क्लास और सब्जेक्ट चूज करके डाउनलोड कर लेना अपने लिए बढ़िया बेस्ट नोट्स। चलिए शुरू करते हैं आज का बढ़िया वाला सेशन, और इस सेशन में बेटा जीशान सर के साथ आप सभी लोग सीखने वाले हैं कुछ बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। किस चैप्टर के बेटा? Chapter number one which is relations and functions mathematics class twelfth. तो बेटा जो इसका पार्ट वन आया था ना, जिसमें मैंने क्वेश्चन वन से लेकर टेन तक समझाए थे, उसको देख लेना अगर नहीं देखा है तो। देख लिया है, समझ लिया है, अटेम्प्ट कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है। देखो मैं सिर्फ देखने के लिए नहीं बोल रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि भाई वहां जाओ, उन सारे क्वेश्चंस की पहले खुद प्रैक्टिस करो, सारे के सारे दस क्वेश्चंस की। नहीं आए समझ में तो प्ले पॉज, प्ले पॉज का बटन आपके पास है, समझ लेना, हर क्वेश्चन को डिटेल में मैंने आपको समझाया है। ऐसे ही बेटा अब आप ये वाला पार्ट जब देख रहे हो तो यहां ग्यारहवें क्वेश्चन से लेकर बीसवां question, that is eleven to twenty, ये पूरे दस क्वेश्चंस हम इस पार्ट में देखेंगे। हर क्वेश्चन का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मैं आपको दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं ये चाहता हूं कि जब मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊं आप क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट करो। चलिए शुरू करते हैं, पेन पेंसिल कॉपी निकाल के बैठो। ये रहा हमारा आज का पहला क्वेश्चन और most important question की सीरीज में इलेवेंथ क्वेश्चन। जल्दी से पढ़ेंगे बेटा। What is the range of the following function?
देखो भैया ये फंक्शन दिया गया है, क्वेश्चन मार्क लगा है, पूछा गया है कि बताओ इस पूरे फंक्शन का रेंज क्या है। रेंज क्या होता है पहले समझ लेते हैं सर। रेंज का मतलब होता है मेरे प्यारे बच्चे आउटपुट। <clears throat> क्या होता है रेंज का मतलब? रेंज का मतलब होता है सर जी आउटपुट। ठीक है, आउटपुट। एक बात ध्यान रखना बेटा, आउटपुट आप डायरेक्टली नहीं निकाल सकते, आपको पहले इनपुट के बारे में ज्ञान हासिल करना होगा, आपको पहले डोमेन के बारे में चीजें समझनी पड़ेंगी, आप तभी जाके आउटपुट की बात करोगे। यार आउटपुट कब आता है? जब आप किसी फंक्शन में कोई इनपुट रखोगे तभी तो आउटपुट आएगा। तो आउटपुट का मतलब रेंज, रेंज का मतलब आउटपुट। तो रेंज की जब बात करेंगे हमें इनपुट यानी डोमेन की भी बात करनी पड़ेगी। ठीक है सर, तो जल्दी से कर लेते हैं हम रेंज निकालने के लिए इसके डोमेन की बात। <clears throat> फंक्शन दिया गया है बेटा f x is equal to mod x minus one, mod x minus one upon x minus one. अब इन्होंने ऑलरेडी इनपुट दे दिया, पता क्या दिया इनपुट? देखो ये दिया, देखो ये क्या दिया हुआ है, x is not equal to one. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ भैया x one नहीं हो सकता। तो क्या हो सकता है फिर? अगर इन्होंने नॉट इक्वल टू दे दिया तो फिर किसके इक्वल हो सकता है? Any real number. इसके मतलब बेटा, इसका क्या मतलब है? इस पूरी लाइन का मतलब है सर x की जगह आप कोई भी रियल नंबर ले सकते हो, आप x की जगह कोई भी रियल नंबर ले सकते हो, x belongs to real number, बस वन को छोड़ दो, यानी कि माइनस वन, इसका यह मतलब है। तो भैया ये जो चीज मिली अपन को यही तो डोमेन है। क्या है बेटा? यही तो डोमेन है। <clears throat> किसी भी फंक्शन में x जो लिखा होता है ना, जो x लिखा होता है ये इनपुट होता है बेटा। इसकी जगह अगर मैंने वन लिख दिया तो मुझे यहां भी वन लिखना पड़ेगा, यहां भी वन लिखना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा। इसकी जगह अगर मैंने टू लिख दिया तो मुझे यहां भी टू लिखना पड़ेगा, यहां भी टू लिखना पड़ेगा। X की जो भी वैल्यू पुट की जाती है वो इनपुट होती है, वो डोमेन का हिस्सा होती है। ये बात अच्छे से कान खोलकर सुन लो भाई। ठीक है सर, डन है, क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। अब समझना बेटा इसका आंसर, इसकी रेंज क्या आएगी। <clears throat> ठीक है, डन सर। समझते हैं सर इसकी रेंज का क्या हिसाब किताब होने वाला है। चलो भाई <clears throat> चलो कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं बच्चा, ठीक है, ध्यान से सुनना मेरी बात। जी सर, देखो अगर अपन ध्यान दें तो ऊपर क्या है sir, what is this sir? Mod है, मॉड्यूलस फंक्शन दिया गया है ऊपर, मॉड्यूलस फंक्शन दिया गया है ऊपर। बात ध्यान से सुनो, पहले थोड़ी सी बात इस पे कर लेते हैं यार कि सर इन्होंने जो इनपुट यानी कि जो डोमेन दिया, जो x की वैल्यू तुम पुट कर सकते हो, उसमें इन्होंने ये क्यों कहा कि x की वैल्यू तुम वन नहीं रख सकते, ये क्यों कहा गया सर? इसका भी एक्सप्लेनेशन दे दो। तो इसका एक्सप्लेनेशन बहुत इजी है बेटा, गौर से सुन लो। जब भी कोई फंक्शन, जब भी कोई फंक्शन समथिंग अपॉन समथिंग होता है, समथिंग अपॉन समथिंग होता है। जैसे ऊपर क्या आया सर, यहां ऊपर आया, यहां ऊपर आया mod x minus one, mod close, और नीचे आया x minus one, something upon something है सर, ओके। और यहां एक चीज और देख लो कि अगर ये न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर है और डिनोमिनेटर के अंदर एक पॉलिनोमियल है सर, डिनोमिनेटर मतलब नीचे वाला, अगर ये एक पॉलिनोमियल है बेटा, ये पॉलिनोमियल है x minus one, ये एक पॉलिनोमियल है, अगर ये पॉलिनोमियल है तो आपका इनपुट डोमेन पूरा पूरा इसी पे डिपेंड करेगा, पूरा पूरा आपका इनपुट और डोमेन इसी पे डिपेंड करेगा। मतलब बेटा आपने सुना होगा, आपको अच्छे से पता है कि कभी भी किसी भी नंबर के नीचे जीरो नहीं आना चाहिए। मान के चलो मैंने लिखा भाई माइनस का टू और मैंने नीचे लिख दिया जीरो, तो सर ये तो नॉट डिफाइन हो जाएगा। भाई कोई भी नंबर डिवाइडेड बाय जीरो करोगे, कोई भी नंबर बेटा वो नॉट डिफाइन आता है। तो अगर फॉर एग्जाम्पल <clears throat> अगर ये जीरो हो गया, फॉर एग्जाम्पल अगर ये जीरो हो गया पूरा का पूरा, x की जगह मैंने मान के चलो वन लिख दिया, अगर मैं x की जगह वन लिखूंगा तो वन माइनस वन क्या आएगा, जीरो, नीचे जीरो हो जाएगा, ऊपर भी वन रखना पड़ेगा नो डाउट। अगर मैंने यहां f x की जगह यहां पर मैंने वन रख दिया, समझ रहे हो ना, हाँ सर, तो क्या आएगा, ये आएगा मॉड x की जगह आएगा बेटा one minus one mod close, और ये आएगा वन माइनस वन, तो ये आ जाएगा मॉड जीरो अपॉन जीरो। और बेटा एक बात बताओ, मैंने अभी बताया कि अगर नीचे जीरो आ गया तो ये क्या हो जाएगा सर, ये तो हो गया नॉट डिफाइन, तो मतलब पूरा फंक्शन हमारा नॉट डिफाइन हो गया, और हमें फंक्शन को नॉट डिफाइन होने से बचाना पड़ता है। तो इसका मतलब क्लियर समझ में आ गया सर, नीचे जीरो नहीं होने देना है, नीचे अपॉन में जो पॉलिनोमियल है उसको जीरो होने से बचाना है। और जीरो होने से कैसे बचा सकते हैं अपन, सिंपल है सर, x के इक्वल में वन रखने से ये जीरो आया, वन नहीं रखो तो हम कह सकते हैं x is not equal to one. ये x is not equal to one बेटा ऐसे आया कि सर जो आपको फंक्शन दिया उसके अपॉन में x माइनस वन है, इस पूरे x माइनस वन को जीरो होने से बचाना है, ये याद रखना, अपॉन में जीरो नहीं आना चाहिए। और अगर हमें इसको जीरो होने से बचाना है तो x की जगह हम वन नहीं रखेंगे, इसीलिए इन्होंने कहा है x is not equal to one. बाकी कुछ भी चीज रख दो, x की जगह कोई भी रियल नंबर रख दो, बस वन नहीं रखेंगे। तो इस हिसाब से ये डोमेन आ गई, x belongs to any real number other than one, minus one का मतलब है अदर देन वन, वन छोड़ दो बस। ठीक है सर, <clears throat> बात क्लियर है, समझ में आ गई है, बिल्कुल आ गई। अब बात कर लेते हैं सर अपन काहे की भैया, अब बात कर लेते हैं अपन रेंज की कि सर रेंज क्या होगा। ठीक है, रेंज का मतलब मैंने बता दिया बेटा आउटपुट, गौर से सुनना, अब रेंज के लिए जरा ऊपर देखो ये क्या है, मॉड, ये मॉड्यूलस फंक्शन है। अब अपन ने मॉड्यूलस फंक्शन पढ़ा है सर, तो जब भी मॉड्यूलस फंक्शन जैसे x है, ठीक है, ये x है, ठीक है सर, ये दो तरह से बिहेव करेगा, दो तरह से बिहेव करेगा, है ना, दो तरह से बिहेव करेगा। क्या सर? अगर, अगर इसके अंदर मॉड्यूलस फंक्शन के अंदर जो भी चीज आ रही है, ये अगर जो भी चीज आ रही है, ये जो x है, ये या तो ग्रेटर देन जीरो हो या इक्वल टू जीरो हो। अगर ये अंदर जो भी चीज आ रही है ये ग्रेटर देन जीरो हुई, मतलब ये x जो भी वैल्यू है अंदर ये जीरो से बड़ा हुआ, मतलब वन टू फाइव नाइन जो भी है, या फिर जीरो है, या फिर जीरो है, तो सर इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा x। इसका आंसर बिल्कुल वैसे ही आ जाएगा x। अभी बताऊंगा, डोंट वरी। अगर मान के चलो x की वैल्यू मॉड के अंदर जो ये x बैठा हुआ है इसकी वैल्यू जीरो से छोटी आ गई, मान के चलो ये x की वैल्यू जो है ये नेगेटिव हुई, नेगेटिव बोले तो जीरो से छोटी, तब क्या होगा सर? तब आंसर होगा माइनस एक्स, तब आंसर होगा माइनस का एक्स। क्या मतलब है सर इसका? चलो एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, ठीक है, डन सर। <clears throat> देखो इसके अंदर अगर मैंने जीरो डाल दिया, मैंने क्या लिखा सर? एक्स की जगह मैंने जीरो लिखा। क्या लिखा सर मैंने? एक्स की जगह यहां जीरो लिख दिया। अब मॉड जीरो का आंसर क्या होता बेटा? मॉड जीरो का आंसर तो जीरो होता, तुम सबने सीख रखा है, जीरो बाहर निकल जाएगा, आंसर क्या आया? जीरो। आंसर ये आया सर, आंसर क्या आया? जीरो। और जीरो क्या है? एक्स। तो आंसर का मतलब क्या आया? आंसर तो एक्स आ गया सर, आंसर तो एक्स आया। मैंने क्या बोला? अगर x is equal to zero है तो आंसर x आएगा, अगर x is equal to zero है तो आंसर x आएगा, मतलब आंसर जीरो ही आएगा। जो इसके अंदर है वही आंसर आ जाएगा। इसके अंदर x था, आंसर भी x आ गया। नेक्स्ट, अगर x ग्रेटर देन जीरो हुआ, मान के चलो x की जगह मैंने सेवन फाइव रख लिया, चलो मैंने x की जगह फाइव रख लिया, लो अब बताओ, अपन सबको पता मॉड के अंदर अगर नेगेटिव कोई चीज आए तो बाहर आके वो पॉजिटिव हो जाएगी। मॉड के अंदर अगर कोई पॉजिटिव चीज आए बाहर आके वो पॉजिटिव रहेगी, तो फाइव जब बाहर आएगा तो ये तो फाइव ही रहेगा। <clears throat> समझ रहे हो ना बात को? अब इन दोनों कंडीशन को तुम एनालाइज करो। इन दोनों कंडीशन का मतलब क्या होता है सर? इन दोनों कंडीशन का मतलब है कि अगर x जीरो है या जीरो से बड़ा है तो सेम सेम आंसर आ जाएगा, जीरो की जगह जीरो, फाइव की जगह फाइव। अगर x जीरो से बड़ा है या इक्वल टू जीरो है तो आंसर मॉड्यूलस x का आंसर x आ जाएगा। क्लियर कट समझ में आई? Yes sir. अब अगर x की वैल्यू ये नेगेटिव आ जाए यानी जीरो से छोटी आ जाए अगर, तो क्या होगा? तो चलो ये भी देख लेते हैं। मान के चलो x की वैल्यू मैंने माइनस टू ले ली, मैंने माइनस टू ले ली। अब मैं मॉड्यूलस x, मॉड्यूलस x मतलब माइनस टू रख रहा हूं। अब अपन को पता है बेटा कि जब भी मॉड x में माइनस का कोई भी पार्टिकल आता है, कोई भी एलिमेंट आता है, बाहर होके वो प्लस बन जाता, तो माइनस टू आगे बाहर प्लस का बन गया। अरे भाई ये कैसे बना? कुछ तो तरीका होगा। हाँ सर, अगर माइनस का कोई भी एलिमेंट, कोई भी नंबर मॉड्यूलस में आएगा तो माइनस के साथ वही नंबर लिख दिया जाएगा, तब जाके वो प्लस का टू बनेगा।
माइनस के साथ उसी नंबर को लिख दो अगर नेगेटिव है तो। बात समझ रहे हो ना, अगर नेगेटिव है मॉड्यूलस के अंदर तो उसी नंबर को माइनस के साथ लिख दो। क्या ये तुम्हें ऐसा नहीं दिख रहा, माइनस एक्स माइनस और ये पूरा एक्स है, देखो एक्स की वैल्यू माइनस टू है तो ये माइनस एक्स नहीं है क्या? समझ गए ना? हाँ सर, अगर ये समझ गए तो अब तुम यहां जल्दी से देख लो। <clears throat> तो एफ एक्स जो है हमारे दो हिसाब से काम करेगा। दो कैसे दो भैया? ये अपन को दो आंसर्स देगा, ये हमें दो आंसर्स देगा। क्या? अगर, बहुत गौर से सुनना बेटा, अगर मान के चलो ये जो मॉड x माइनस वन है, इस पूरे को ध्यान से सुनना, मॉड x माइनस वन जो है, इस पूरे मॉड x माइनस वन को तुम x मानो, इसको पूरे को x की शक्ल से देखो, x की x मान लो इसको, ठीक है, मॉड x, ठीक है सर। अब मान के चलो इफ, इफ ये पूरा x minus one is greater than और इक्वल टू जीरो, <clears throat> मान के चलो अगर ये पूरा का पूरा ग्रेटर देन जीरो हुआ या इक्वल टू जीरो हुआ, जो भी हुआ, तो हमें पता है कि greater than equal to zero में कहां चला गया आंसर, वही का वही आ जाता, मतलब आंसर यही आ जाएगा x माइनस वन। तो अपन को पता है कि इस कंडीशन में mod x minus one upon x minus one अपन को क्या, ये क्या देगा, अगर x माइनस वन ये पूरा पार्ट पॉजिटिव है या जीरो है तो ये वैसे का वैसे ही बाहर आ जाएगा, x माइनस वन आ जाएगा और नीचे x माइनस वन है, ये एक दूसरे को काट देंगे, आंसर आ जाएगा वन, तो आउटपुट आपका एक वन आ जाएगा, ठीक है सर। और मान के चलो सर, मान के चलो कि अगर मॉड के अंदर जो आइटम मौजूद है x माइनस वन ये नेगेटिव हुआ, मान के चलो ये नेगेटिव हुआ सर, तो मान के चलो अगर ये नेगेटिव हुआ, जीरो से छोटा हुआ, देखो इफ x यानी मॉड के अंदर जो भी चीज है वो जीरो से छोटी हुई तो आंसर आता माइनस एक्स। अगर मॉड के अंदर जो भी चीज मौजूद है वो छोटी हुई जीरो से, नेगेटिव हुई, तो आंसर क्या आता है माइनस एक्स। मतलब इसका जो भी आंसर निकलेगा वो ऐसा दिखेगा, देखो f x is equal to mod x minus one upon x minus one, बेटा ये पूरा का पूरा बाहर आ जाएगा अगर ये नेगेटिव हुआ, ये पूरा का पूरा बाहर आ जाएगा, लेकिन बेटा माइनस के साथ, पूरा का पूरा बाहर आ जाएगा माइनस के साथ, ये पूरा का पूरा जो x है बाहर आ जाएगा पर लेकिन माइनस एक्स, माइनस के साथ, ठीक है सर, अपॉन में x माइनस वन, तो सर x माइनस वन से x minus one cancel, minus का वन आया। <clears throat> इसका मतलब हमारे पास जो रेंज है, जो आउटपुट है इस क्वेश्चन की, वो सिर्फ दो तरह से आ सकती है। क्या हमारे पास जो रेंज आएगी वो सिर्फ और सिर्फ या तो वन आ सकता है या फिर माइनस वन आ सकता है, ये आंसर है, ठीक है, या तो वन आएगा या माइनस वन आएगा। करके देख लो, तुम जो नंबर रखना चाहते हो करके देख लो। चलो x की जगह एक काम करो, तुम सॉल्व करो बेटा बच्चा सेवन रख के, चलो तुम x की जगह माइनस फाइव रख के सॉल्व करो, तुम देखो तुम्हारे पास आंसर या तो वन आएगा या माइनस वन आएगा, इसके अलावा कोई आंसर नहीं आ सकता। चेक करके देख लो, ठीक है, जल्दी से कॉपी कर लो, एक क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, उसके बाद अपन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। डन है सर, बिल्कुल डन है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे और कंप्लीट करते हैं बढ़िया तरीके से इस पूरे पार्ट को।
चलिए <clears throat> कॉपी कर लो बेटा इसको जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो, इरेज कर दिया है। आगे चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। देखो <clears throat> ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, मतलब आज के सेशन का सेकंड क्वेश्चन, लेकिन अपनी इस पूरी सीरीज में बारहवां क्वेश्चन है। ये ऑल इंडिया cbsE में 2010 में क्वेश्चन आ चुका है, जल्दी से इसको अटेम्प्ट करते हैं, ठीक है। <clears throat> डन सर। भैया एक फंक्शन दिया गया है दोस्त अपन को एफ, ठीक है। ये फंक्शन कहां से कहां जा रहा, आर टू आर। ये फंक्शन रियल टू रियल है। इसका क्या मतलब हुआ सर? पहले तो इसको इसको सीखो बेटा, इसका मीनिंग क्या होता है। सर जी ये रियल, इसका मतलब है ये इनपुट, इनपुट का मतलब है डोमेन, है ना। डोमेन क्या सेट क्या है, रियल नंबर, सारे रियल नंबर इसमें पुट किए जा सकते हैं। ये क्या है सर, ये रेंज मान लो या कोडोमेन मान लो, आपको आउटपुट इसके अंदर से मिलेंगे, आउटपुट आपको यहीं से मिलेंगे। डन, बिल्कुल सर। आगे चलते हैं, ध्यान से सुनना। अब समझते जाना बेटा ध्यान से। <clears throat> आपको एक एफ फंक्शन दिया है, उसको डिफाइन कैसे किया गया है, देखो उसको डिफाइन कैसे किया गया है। F x is equal to bracket three minus x cube O whole power one upon three. <clears throat> देखने में डेंजरस है पर करने में बहुत आसान। देखो क्यों है इजी बताता हूं, सुनते जाना। अब मान के चलो, पहले तो मैं थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझाता हूं। देखो अपने पास मान के चलो दो फंक्शन है, एक है एफ और एक है जी, दो फंक्शन है अपने पास, ठीक है। अब इन दोनों को कंपोज करना है, कंपोजिट फंक्शन बनाना है, मतलब इन दोनों को मिला के एक नया फंक्शन बनाओ, ठीक है सर, जिसको हम बोलते हैं कंपोजिशन ऑफ फंक्शन। पूरे आपके ncert का आखिरी, इस चैप्टर का आखिरी हिस्सा है, लास्ट टॉपिक है, ठीक है सर। उसके लिए सर हमें बस एक कंडीशन फॉलो करानी पड़ती है, क्या सर, अगर ये वाला फंक्शन ए टू बी जा रहा है तो इस फंक्शन को बी टू सी लेना पड़ेगा। मतलब एक कनेक्टिविटी चाहिए हमें इन दोनों को मिक्स करने के लिए, इन दोनों को मिलाने के लिए हमें कनेक्टिविटी चाहिए, बी और बी सेम होने चाहिए, बी और बी सेम मतलब इसका आउटपुट और इसका इनपुट सेम होना चाहिए, या फिर इसका इनपुट और इसका आउटपुट सेम होना चाहिए, कुछ ना कुछ तो सेम होना चाहिए। डन सर। अगर ये चीज हो गई तो हम इन दोनों को मिक्स कर पाएंगे और इन दोनों को मिक्स करके, इन दोनों को मिला के हम एक नया फंक्शन ला पाएंगे। <clears throat> अब सर एफ एक अलग चीज है, जी एक अलग चीज है, एफ एक अलग फंक्शन है, जी एक अलग फंक्शन है। इन दोनों को मिलाने की दो प्रक्रिया है, दो मेथड है, दो तरह से हम इनको मिक्स कर सकते हैं, दो तरह से हम इनसे कंपोजिट फंक्शन निकाल सकते हैं, दोनों अलग अलग तरह के हैं, दोनों डिफरेंट है। सर नंबर वन, ध्यान से सुनिएगा, इन दोनों को मिक्स करके सर हम एक चीज को बुला सकते हैं फॉग, एफ ओ जी, और एक चीज को गॉफ। डायरेक्शन पे डिपेंड करता है, हो सकता है हम एफ ओ जी निकाल दें या जी ओ एफ निकाल दें, दो तरह से काम हो सकता है सर, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं सर, इसको बोलते हैं F of G X, F of G X. बात समझ में आ रही? क्या बोलते हैं सर इसको अपन, एफ ऑफ जी एक्स।
<clears throat> ठीक है, इसको बोलते हैं एफ ऑफ जी एक्स, यहां जी लिखकर उसमें एक्स लिख दो सर। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं g of f x, g of f x. ठीक है सर, डन है, क्लियर है, 101% क्लियर है। ये समझ में आ गया कि जब दो अलग अलग फंक्शंस होते हैं तो उनको हम दो तरह से मिक्स कर सकते हैं, एक है फॉग, एक है गॉफ। ठीक है, अब इसी कंडीशन में मैं तुमसे ये कहूं कि मेरे पास दो फंक्शंस तो हैं, मेरे पास दो फंक्शंस तो हैं, लेकिन दोनों फंक्शन सेम है, दोनों फंक्शन सेम है। तुम कहोगे सर ये कैसे पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है। एक फंक्शन एफ खुद से भी कंपोजिट फंक्शन बना सकता है, खुद के साथ भी मिक्स हो सकता है। जरूरी नहीं है कि एक फंक्शन एफ अलग है, एक फंक्शन जी अलग है, अलग अलग फंक्शंस को ही आप मिला के एक नया फंक्शन बना सकते हो, ऐसा जरूरी नहीं है। आप सेम सेम फंक्शन को भी मिला के एक नया फंक्शन बिल्डअप कर सकते हो। ठीक है, तो सर ये क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब हुआ हमारे पास दो फंक्शन है, दोनों ही एफ और एफ है। अब हम इन दोनों को सिर्फ एक तरह से मिक्स कर सकते हैं, सिर्फ एक तरह से। There is only one method जब हम इन दोनों का कंपोजिशन कर सकते हैं, कंपोजिट फंक्शन बना सकते हैं। यहां तो दो मेथड थे, F O G, G O F, यहां एक ही मेथड है, F O F, F O F. चाहे तुम यहां से यहां जाओ, चाहे तुम यहां से यहां जाओ, तुम्हें मिलेगा एक ही चीज, and that is F O F. ये क्या होता है सर? <clears throat> जैसे F O G, G O F ये होता है, ये क्या होता है? ये होता है बेटा F F of F X, of F X. अब अगर तुम्हें ये समझ में आ गया बेटा, अगर तुम्हें ये समझ में आ गया तो इसका मतलब है तुम्हें ये समझ में आ जाएगा ये जो इन्होंने पूछा है। ठीक है, एफ ऑफ एफ एक्स पूछा है इन्होंने। ठीक है सर, तो चलो शुरू करते हैं। सर जी इन्होंने पूछा है एफ ओ एफ, फॉफ, एक्स लगा दिया आगे, कोई दिक्कत नहीं है, सही है, बिल्कुल सही है, एफ ऑफ एफ एक्स। ठीक है सर, कैसे लिखेंगे इसको? इसको ऐसे लिखते हैं sir, F of F X. ठीक है, ऐसे लिखा जाता है। पुट करो, सॉल्व करो, आंसर आ जाएगा। <clears throat> ये एफ एक्स क्या है? What is f x? Sir f x की वैल्यू ये है, एफ एक्स की वैल्यू ये है सर। ठीक है, रखो भाई यहां, यहां रखो, तो f of f x is equal to f, ठीक है, इस पूरे ब्रैकेट की जगह मैं ये रखूंगा। ठीक है, डन है सर, बिल्कुल डन है। इसको बड़ा ब्रैकेट बना लूं। ठीक है, थ्री माइनस एक्स क्यूब का पावर वन बाय थ्री और ब्रैकेट क्लोज। डन है, बिल्कुल डन है सर। सर आंसर आ गया क्या? नहीं आया आंसर, अभी नहीं आया आंसर, बिल्कुल नहीं आया। <clears throat> सुनते जाना अभी। यस सर, अपने पास एफ एक्स ही है और कुछ नहीं है, जी एक्स ई एक्स नहीं है अपने पास। ये क्या है सर? ये है अपने पास थ्री माइनस एक्स क्यूब की पावर वन बाय थ्री।
ये अपने पास, ठीक है, सुनते जाओ। अब मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है बेटा, मैं इस पे आके अटक गया हूं, मैं इस पे आके अटक गया हूं। अब मैं कहूं यार इसको कैसे सॉल्व किया जाए, सिंपल है, बहुत सिंपल है। कैसे सुनो, अगर मैं इस x के बदले वन लिख दूं, फॉर एग्जांपल मैं इस x के बदले वन लिख दूं, तो मुझे यहां पर भी वन लिखना पड़ेगा। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है सर, यहां पर भी वन लिखना पड़ेगा। अगर मैं इस x के बदले नाइन लिख दूं, F nine, suppose F nine बना दिया, तो मुझे इस x के बदले भी नाइन लिखना पड़ेगा। बिल्कुल सही बात है सर, बात क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। अब मैं इसकी जगह क्या लिखूं कि मुझे ये मिल जाए, सोचो, थोड़ा सा दिमाग चलाओ। सर इस x की जगह एक काम करो, एफ एक्स, इस x की जगह एफ दिस, ये पूरा पार्ट लिख दो सर, ये ये पूरा हिस्सा लिख दो सर आप, तो बात खत्म। अगर मैंने ये पूरा का पूरा हिस्सा यहां से उठा के यहां लिख दिया तो बिल्कुल यहां जो एलएचएस में जो हिस्सा बन के आएगा वो बिल्कुल इसी के जैसा दिखेगा जो अपन को चाहिए। और ऐसा नहीं है कि तुम इतना पार्ट पूरा का पूरा सिर्फ यहां लिखोगे, तुम्हें यहां जो लिखना है तुम्हें यहां भी लिखना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? यस सर, इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, मुझे इरेज करना है। <clears throat> डन है, बिल्कुल डन है सर, इसको अपन उड़ा दिया भाई, ठीक है, डन। अब सर जैसे ही हमने रखना शुरू करा एफ, ठीक है, इस x की जगह मुझे ये पूरा रखना है, थ्री माइनस एक्स क्यूब की पावर वन अपॉन थ्री, ठीक है, रखो भैया, थ्री माइनस, <clears throat> उल्टा ही बना दिया यार मैंने, रुक जाओ, थ्री माइनस एक्स क्यूब की whole power one by three, bracket close. इस एफ एक्स, इस एक्स की जगह मैंने ये पूरा पार्ट लिख दिया, तो देखो ये बन के आ गया अपने पास, आ गया, ठीक है sir. Is equal to, is equal to bracket bracket, ठीक है सर, थ्री माइनस थ्री माइनस, यार अब ये x जो आया इसका क्या करें, x नहीं लिख सकते अब आप इसको, इसकी जगह भी वही लिखना पड़ेगा जो आपने इसकी जगह लिखा। इसकी जगह आपने ये पूरा लिख दिया तो इस x की जगह भी आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहां रिप्लेस कर दिया, यहां भी रिप्लेस करना पड़ेगा बेटा। X क्यूब का मतलब है ये पूरा पार्ट और फिर उसका क्यूब। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? यस सर। <clears throat> तो पूरा three minus x cube, x पहले लिखो फिर क्यूब बाद में देखेंगे, ठीक है सर। तो x लिखते हैं सर पहले, x है थ्री माइनस एक्स क्यूब की पावर वन बाय थ्री, ये x हो गया, दिस इज x, और ये x हो गया और इसका क्यूब, ये क्यूब, क्यूब क्यों लगाया सर? अरे भाई ये है ना x, ये x है और उसके ऊपर क्यूब लगा है, तो मैंने x लिख के ये पूरा x है और उस पर क्यूब लगा दिया। अब बेटा थ्री जो पावर है वो वन अपॉन थ्री के ऊपर है, पावर के ऊपर पावर, पावर मल्टीप्लाई हो जाती है, वन अपॉन थ्री और थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा, थ्री से थ्री कैंसिल, पावर वन बचेगा, वन बचेगा पावर, ठीक है।
तो यहां थ्री लिखेंगे, माइनस, ध्यान से सुनना बेटा, यहां क्या आएगा, यहां आएगा थ्री माइनस एक्स क्यूब बस, थ्री माइनस एक्स क्यूब बस। क्यों आएगा सर? अरे भाई इन दोनों ने आपसी में मल्टीप्लाई कर लिया, इन दोनों ने आपसी में मल्टीप्लाई क्यों करा? क्योंकि पावर के ऊपर पावर है, तो ये बचा। अब सर ब्रैकेट ओपन करो, माइनस का थ्री प्लस का एक्स क्यूब हो जाएगा, थ्री से थ्री कट गया, आंसर क्या आया बेटा? X cube, this is our answer, ये हमारा आंसर है। डन, जल्दी से कॉपी कर लो, ये क्वेश्चन भी बेटा खत्म हो गया है। Now let us move on to next question number thirteen, ठीक है, डन। चलो भैया क्वेश्चन नंबर तेरह पे चलते हैं, जल्दी से इसको इरेज करते हैं और आगे चलते हैं। क्वेश्चन तेरह ये रहा, इनवर्स वाला है बेटा, एफ इनवर्स है, ध्यान से करना, ठीक है। इफ, देखो इफ का मतलब समझो पहले, <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ध्यान से सुनना। If f is an invertible function, अगर एफ एक इन्वर्टेबल फंक्शन है, इन्वर्टेबल फंक्शन मतलब इनवर्स होगा उसका। इन्वर्टेबल फंक्शन वीडियो नहीं देखा है तो देख लो, बहुत डिटेल में अच्छे से समझा चुका हूं मैं, बेस्ट तरीके से समझाया है, हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। पहले तो हमने एक फंक्शन लिखा जो हमें दिया गया है, जो डिफाइन किया गया है, f x is equal to क्या है दोस्त, three x minus four upon five, ठीक है। ये फंक्शन है अपने पास, ये एफ है, एफ या एफ एक्स, ठीक है। अब ये फंक्शन जो है ना, इन्होंने कह दिया ये इन्वर्टेबल है। अब तुम खुद सोचो, थोड़ा दिमाग लगाओ, इन्वर्टेबल फंक्शन है तो ये किस टाइप का फंक्शन हुआ होगा? सिंपल है ये, ऑल्दो इस क्वेश्चन में जरूरत नहीं थी मुझे बोलने की, पर मैं तुम्हें याद दिलाता हूं ताकि तुम्हारी चीजें और कॉन्सेप्ट रिवाइज होते जाएं। भाई साहब ये हमको दिया गया है इन्वर्टेबल फंक्शन। क्या दिया है बेटा? इन्वर्टेबल फंक्शन, इन्वर्टेबल फंक्शन, ठीक है सर। अगर ये इन्वर्टेबल फंक्शन है तो हमने एक चीज स्टार लगा के लिख ली कि सर हो ना हो ये वन वन और ऑन टू दोनों टाइप का फंक्शन है। तो अपन क्या करेंगे, अपन कहेंगे एफ इज वन वन, है ना, एफ इज वन वन, टिक लगा दो, f is onto, f is onto. भाई कोई फंक्शन इन्वर्टेबल कब होता है बेटा, ये आपको पता होना चाहिए कि सर कोई फंक्शन इन्वर्टेबल सिर्फ तब होगा जब वो वन वन भी हो, मतलब उसका नेचर वन वन वाला भी हो और उसका नेचर ऑन टू वाला भी हो। यानी अपन कह सकते हैं कि कोई फंक्शन बाइजेक्टिव है तो फिर वो इन्वर्टेबल है, और अगर इन्वर्टेबल है तो इसका इनवर्स हो सकता है। इनवर्स का मतलब हमारे पास इस फंक्शन एफ एक्स का उल्टा एफ इनवर्स एक्स एग्जिस्ट करेगा, एग्जिस्ट करेगा, और वही अपन को निकालना है बेटा, यही हमें कैलकुलेट करना है। बात समझ में आ गई? बात क्लियर है? यस और नो जल्दी बता दो, यस और नो।
चलो भाई अब बात कर लेते हैं कि f इनवर्स x कैसे निकालेंगे सर, है ना। इनवर्स देख लेते हैं सर, इनवर्स निकलेगा कैसे, ठीक है सर। तो देखो इनवर्स निकालने की सबसे पहली प्रक्रिया क्या होती है, सबसे पहला पॉइंट स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, ठीक है। हाँ सर, सबसे पहला पॉइंट है ये, जहां पर मैं येलो कलर का लगा दूं तो समझ जाना ये पॉइंट है, ये स्टेप है। पहला स्टेप तो ये है कि अपना फंक्शन लिखो अच्छे से, ठीक है सर। फंक्शन लिख दिया f x is equal to three x minus four by five, ठीक है, ये अपन ने फंक्शन लिख दिया। स्टेप नंबर टू होता है एफ एक्स की जगह वाई लिखो। सर अपन स्टेप नंबर टू क्या लिखेंगे, let f x is equal to y, let f x is equal to y. Sir ji f x की जगह वाई लिख दो, तो लो भैया अपन ने ये लिख दिया, इसकी जगह अपन ने उठा के वाई लिख दिया, ठीक है। तो y is equal to बेटा ये बन जाएगा three x minus four by five. Clear है? हाँ सर क्लियर है, इतनी बात डन है, बिल्कुल डन है। स्टेप नंबर थ्री क्या है सर? स्टेप नंबर थ्री है बेटा, जैसे ये y is equal to something है ना, आप इसको x is equal to something में कन्वर्ट करो। X is equal to something में कैसे कन्वर्ट करें सर? लो भाई थोड़ा सा काटा पीटी करनी पड़ेगी, सॉल्व करना पड़ेगा। Y is equal to three x minus four by five, five को यहां भेजो, five into y is equal to three x minus four, three x को यहीं रहने दो, फोर को यहां भेज दो, five y plus four is equal to three x. पलट के लिख दो बेटा, three x is equal to five y plus four, three को वहां भेज दो, x is equal to five y plus four by three. देखो x is equal to आ गया, x is equal to आ गया ना, हाँ सर लिख दो भाई यहां पर जल्दी से, x is equal to five y plus four by three. Clear है? हाँ सर क्लियर है, हो गई बात। लास्ट स्टेप, बिल्कुल लास्ट मेन स्टेप सर क्या है बेटा? लास्ट स्टेप है, जब आप इतना काम कर लो तो x की जगह y लिख दो और y की जगह x लिख दो। इसको बोलते हैं x और y की जगह को इंटरचेंज कर दो, खत्म हो गया। सर x लिखा नहीं सर, अपन y लिखेंगे अब, ठीक है, is equal to five, y लिखा अपन x लिखेंगे sir, plus four upon three plus four upon three. बेटा यही अपना आंसर है, यही अपना आंसर है। ये हो गया एक ऐसा फंक्शन जो इस फंक्शन का इन्वर्टिबल फंक्शन है, इनवर्स है। बस एक काम और कर देना छोटा सा, क्योंकि हो सकता है यहां नंबर कट जाए आपके। y की जगह बेटा अपन को f इनवर्स x लिखना है, ये लिखना है अपन को y की जगह, बस y हटा के लास्ट में f इनवर्स x लिख दो। F inverse x is equal to five x plus four by three.
ये अपना आंसर हो गया, this is answer. F inverse निकालना था तो ये क्लियर हो गया, डन है, बिल्कुल डन है सर। अब एक चीज और बता दे रहा हूं, तुम करके देखना खुद से, मैं नहीं कर रहा हूं, मैं करूंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो, ठीक है, ये सेशन बहुत लेंदी चला जाएगा फिर। हमेशा याद रखना, अगर दो फंक्शंस इन्वर्टिबल हैं एक दूसरे के, जैसे अपन ने एक फंक्शन लिखा f जो अपन को दिया गया था three x minus four by five, ठीक है, three x minus four by five, और एक फंक्शन अपन ने अभी हाल निकाला एफ इनवर्स एक्स, इसका ही इनवर्स है बेटा, इसी का इनवर्स है ये, ठीक है। ये क्या आया, ये आया सर अपना five x plus four, five x plus four upon three, ठीक है। एक ये फंक्शन है और एक ये फंक्शन है सर, क्लियर है? हाँ। अब इन दो फंक्शन की एक खास बात सुन लो, अगर दो फंक्शन इन्वर्टिबल हैं, एक दूसरे के इनवर्स है, अगर दो फंक्शन एक दूसरे के इनवर्स हैं तो बेटा इनका, इनका कॉम्बिनेशन, कंपोजिशन एक्स आएगा, एक आइडेंटिटी फंक्शन आता है। अगर मैं यहां तुमसे कहूं कि बेटा एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, क्या सर, मैं ए एफ इनवर्स की जगह, एफ इनवर्स एक्स की जगह मैं एक काम करता हूं, मैं जी एक्स लिख लेता हूं ताकि थोड़ा अच्छा दिखे, है ना, अच्छा दिखे। तो अपन क्या करेंगे, अपन यहां पर लिखेंगे कि हमारे पास एफ एक्स जो है वो दिया गया है three x minus four by five, ठीक है, और एफ इनवर्स एक्स जो है इसकी जगह मैं जी एक्स लिख लेता हूं, ठीक है। सिर्फ मैं बदल रहा हूं बेटा, नेचर चेंज नहीं हो रहा है। तो सर इसकी जगह मैंने लिख लिया जी एक्स, ठीक है सर। ये आया five x plus four upon three. अब मुझे पता है कि ये दोनों एक दूसरे के इनवर्स हैं, ये इसका इनवर्स है और ये इसका इनवर्स है, है ना, ये एक दूसरे के इनवर्स है, है ना, क्योंकि ये एफ एक्स है, ये एफ इनवर्स एक्स है, ये एफ इनवर्स एक्स ही है, बस मैंने नाम बदल दिया, ठीक है सर। अब अगर यहां पर ध्यान देना बेटा, <clears throat> अगर यहां पर मैं फॉग निकालूं और यहां पर मैं गॉफ निकालूं तो बेटा ये दोनों इक्वल आएंगे। ये दोनों क्या आएंगे सर, ये दोनों इक्वल आएंगे। ये चेक करने की ड्यूटी आपकी है, ये होमवर्क आपका है। फॉग निकालना यानी f of g x, gof निकालना g of f x, solve करना, आप देखोगे दोनों इक्वल आएंगे एक्स के, दोनों इक्वल आएंगे एक्स के। और अगर दोनों इक्वल आ गए एक्स के तो हम कह सकते हैं कि दोनों आइडेंटिटी फंक्शन के बराबर आ रहे हैं। अगर कोई भी फंक्शन सॉल्व होके एक्स आ जाए, समझ जाना वो आइडेंटिटी फंक्शन है। तो ये दोनों सॉल्व होके बेटा अपन को एक्स देंगे। आपको यही चीज सॉल्व करानी है, ये भी एक्स देगा बेटा और ये भी सॉल्व होके एक्स देगा, ठीक है। ये आइडेंटिटी फंक्शन, ये इक्वल होना, ये एक बहुत बड़ी पहचान है इन्वर्टिबल फंक्शंस की कि अगर दो फंक्शंस आपस में एक दूसरे के इनवर्स हैं, क्योंकि अपन ने इनवर्स निकाला है ना ये पूरी मेहनत करके, अगर ये इसका इनवर्स है तो फिर ये इसका इनवर्स होगा, ये आपस में एक दूसरे के इनवर्स हैं। और इनवर्स फंक्शन का कंपोजिशंस चाहे तुम ऐसे कर लो एफ ऑफ जी या जी ऑफ एफ, दोनों इक्वल आएंगे एक्स के, ठीक है, डन सर। चलो आगे चलते हैं, प्रश्न नंबर 14 ये रहा, जल्दी से पढ़ लो बेटा, जल्दी से इसको भी निपटाते हैं, ठीक है, <clears throat> जल्दी से पढ़ लो। Let us move on to next question number 14। क्या कह रहा है बेटा फोर्टीन्थ क्वेश्चन, पढ़ लो जल्दी से।
If f is a function which is going from R to R, R to R बोले तो रियल टू रियल, है ना, रियल टू रियल, ठीक है। एक फंक्शन सर f है जो रियल से रियल तक जा रहा है, मतलब रियल नंबर का सेट उसका डोमेन है यानी इनपुट है, ठीक है, और रियल नंबर का सेट ही आउटपुट है, मतलब आउटपुट इसी में छुपे हुए हैं, आउटपुट जो आएगा वो रियल नंबर ही होगा। डन सर, क्लियर है? हाँ सर। अब इसको मैं इरेज करूंगा, बार बार इसको लिखूंगा नहीं, सिर्फ समझाने के लिए लिख रहा हूं। और एक और फंक्शन है जी, एक और फंक्शन है जी सर, वो भी are to are है, क्या बात है, वो भी are to are है, ठीक है, डन सर। अब इन्होंने हमें डेफिनेशन भी दी है, डिफाइन भी करके दिए हैं फंक्शंस, ठीक है। तो एफ एक्स कैसे डिफाइन है सर? एफ एक्स डिफाइन है बेटा साइन एक्स, एफ एक्स हमको दिया है साइन एक्स, और जी एक्स भी हमको डिफाइन करके दिया गया है, जी एक्स हमको दिया गया है बेटा फाइव एक्स स्क्वायर, ठीक है। यहां गॉफ निकालना है, अगर अपन को गॉफ निकालना है अपन इजीली निकाल लेंगे, अपन इजीली निकाल लेंगे। मैं एक और क्वेश्चन दे रहा हूं, मैं एक और क्वेश्चन दे रहा हूं इसी के आगे। Show that, show that gof is not equal to fog. Gof और फॉग इक्वल नहीं है, और अगर इक्वल नहीं है मतलब ये दोनों एक दूसरे के इनवर्स नहीं है। अगर इन दोनों का f of g, g of f equal आ जाए तो भाई ये तो फिर एक दूसरे के इनवर्स प्रूव हो जाएंगे ना, और अगर इक्वल नहीं है तो ये लोग इनवर्स प्रूफ नहीं होंगे कि भैया इनवर्स नहीं है, तो वो तुम करना, ये मैं कर रहा हूं। हमें निकालना है गॉफ, ठीक है सर। गॉफ कैसे निकलेगा? G of f x, g of f x, sir ये है गॉफ का मतलब, ठीक है भाई, है ना, क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है सर। सर एफ एक्स की वैल्यू रख दो, जी ऑफ एफ एक्स बेटा I guess sine x दिया हुआ है, एफ एक्स हमें साइन एक्स दिया, साइन एक्स लिख लो सर, डन। अब जब हमने एफ एक्स की वैल्यू रख दी तो अब हमारा फोकस होना चाहिए जी एक्स पे, ये एक्स बन जाएगा, ठीक है। तो हमने यहां पर लिखा बेटा जी एक्स, क्या है सर जी एक्स? हमें जी एक्स दिया गया है five x square, five x square, done. यार बच्चा मुझे यहां पर इसकी वैल्यू निकालनी है, पर मेरे पास जी एक्स है, क्या करूं क्या करूं? सबसे पहली चीज ये जी और जी तो सेम आ गए ना, हाँ सर सेम आ गए, चलो इसकी तसल्ली रखो। यार बच्चा इसके अंदर जो है ना साइन एक्स, मैं इस साइन एक्स को यहां लाना चाहता हूं, कहां सर? यहां लाना चाहता हूं, इस एक्स की जगह, इस एक्स की जगह लाना चाहता हूं। और क्या करूंगा फिर?
ठीक है भाई, तो यहां मुझे कुछ नहीं करना है, छोटा सा काम करना है, और वो ये है कि सर जी एक्स, इसको मैंने एक्स मान लिया, ये पूरा साइन एक्स उठा के मुझे यहां रखना है, बस बात खत्म। इतनी सी बात मुझे समझ में आ गई तो फिर खेल खत्म हो गया सर, है ना। ये यहां रखना है एक्स की जगह, और अगर मैं इस एक्स की जगह साइन एक्स रखता हूं तो भाई मुझे यहां भी रखना पड़ेगा, ऐसा थोड़ी ना है कि यहां रख दो और यहां नहीं रखो, ऐसा थोड़ी ना चल पाएगा काम। तो सर यहां पर अपन रखते हैं जी एक्स की जगह मैंने लिखा साइन एक्स, ठीक है सर। देखो अपना जी ये, यही तो निकालना है, इसी की तो वैल्यू निकालनी है अपन को। हाँ सर, तो अपन ने ये यहां पा लिया, तो सर ये क्या आएगा फाइव, और x की जगह साइन एक्स लिखकर उस पर स्क्वायर लगा दो बेटा, और ये क्या होता है साइन स्क्वायर एक्स होता है, तो आंसर क्या आ गया बेटा फाइव साइन स्क्वायर एक्स, ये आंसर आ गया अपना। लीजिए भाई डन, बात खत्म हो गई। वहीं अगर मैं तुमसे इसकी बात करूं बेटा, शो करो गॉफ और फॉग इक्वल नहीं है, अब क्या करोगे तुम? शो करने के लिए तुम्हें पहले तो देखो गॉफ तो तुमने निकाल लिया, गॉफ तो ये आया, फॉग और निकाल लो, चलो फॉग थोड़ा जल्दी निकालेंगे, ठीक है। फॉग होता है sir f of g x, ठीक है सर, डन। सर जी यहां पर जी एक्स की वैल्यू लिख दो, ठीक है, एफ जी एक्स की वैल्यू है अपने पास फाइव एक्स स्क्वायर, तो यहां लिखते हैं फाइव एक्स स्क्वायर। डन है ना? बिल्कुल डन है सर। अब यहां पर हमको जरूरत पड़ेगी बेटा, किस चीज की जरूरत पड़ेगी? एफ एक्स की। एफ एक्स की यहां देखो जी एक्स की जरूरत पड़ी थी, यहां एफ एक्स की जरूरत पड़ेगी, तो यहां लिख लेते हैं एफ एक्स, और एफ एक्स हमको दिया गया है साइन एक्स, है ना, एफ एक्स हमको दिया गया है साइन एक्स, ठीक है सर, लिख लिया f x is equal to sine x. अब बात समझो बेटा, वही काम यहां करना है सर, एफ एफ दोनों मैच कर गए, ठीक है भैया, ठीक है, बात खत्म। यार यहां x की जगह अगर मैं फाइव एक्स स्क्वायर ले आऊं, अगर यहां ये फाइव एक्स स्क्वायर ले आऊं इसकी जगह, तो खेल खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसकी जगह फाइव एक्स स्क्वायर लिख रहे हो तो आपको इसकी जगह भी लिखना पड़ेगा, ऐसा थोड़ी ना एक ही की जगह आप चेंज कर रहे हो। तो सर जी यहां हम एफ इसकी जगह हम लिखेंगे फाइव एक्स स्क्वायर और ब्रैकेट क्लोज, और अगर इस x की जगह फाइव एक्स स्क्वायर तो इस x की जगह भी फाइव एक्स स्क्वायर रिप्लेस करना पड़ेगा, साइन फाइव एक्स स्क्वायर। ये एंगल है बेटा, तो इसको ब्रैकेट में लिखो, ये आंसर हो गया सर, ये आंसर हो गया किसका? फॉग का। क्या गॉफ और फॉग इक्वल आए? अच्छा गॉफ क्या आया सर, गॉफ क्या आया था? गॉफ आया five sine square x, five sine square x, और फॉग क्या आया? फॉग आया साइन फाइव एक्स स्क्वायर। भैया फॉग आया sine five x square, sine bracket five x square bracket close. क्या ये दोनों इक्वल है? बिल्कुल नहीं है सर, हैंड्स प्रूफ्ड, खत्म। ये आ सकता है बेटा, ध्यान रखना, एक बात याद रखना, दो फंक्शन आपको अगर दिए गए हैं एफ और जी, एफ और जी। और अगर आपसे कहा गया प्रूफ करो ये एक दूसरे के इनवर्स हैं, तो आपको मात्र एक काम करना है, दोनों का फॉग और गॉफ निकाल देना, इक्वल आ जाएगा। या तो दोनों दोनों एक्स एक्स आ जाएंगे या दोनों दोनों वाई वाई आ जाएंगे। अगर दोनों इक्वल आ गए तो कह देना वो दोनों फंक्शन एक दूसरे के इनवर्स हैं, ठीक है। अगर दोनों एक दूसरे के इक्वल नहीं आ रहे हैं तो कह देना कि ये दोनों एक दूसरे के इनवर्स नहीं है, ठीक है। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। डन सर, बिल्कुल डन। चलो भैया 15 पे चलते हैं। ये है क्वेश्चन नंबर 15। आज तो पूरे कंपोजिशन वाले क्वेश्चंस भरे पड़े हैं बेटा। <clears throat> सर यहां हमको एफ एक्स एक फंक्शन दिया गया है, f x is equal to twenty seven x cube, सत्ताईस एक्स क्यूब, ठीक है सर। और जी एक्स दिया गया है, so we have g x also. जल्दी जल्दी कर लेते हैं सर इसको। तो ये है एक्स वाई क्यूब, ठीक है सर। हमसे गॉफ निकालने को कहा गया है, जल्दी से निकाल दो बेटा, गॉफ खत्म करो, ये तो इजीली हो जाएगा। गॉफ ऑफ एक्स क्या होगा सर? गॉफ ऑफ एक्स होता है g of f x, g of f x, ठीक है सर, डन। जल्दी वैल्यू पुट करो, सॉल्व करो। इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, जो हमें वैल्यू दी गई है ट्वेंटी सेवन एक्स क्यूब, तो जी ब्रैकेट इसकी जगह twenty seven x cube sir, bracket close. Done है, बिल्कुल डन है सर, कोई दिक्कत नहीं है। अब बहुत गौर से सुनना, बहुत गौर से सुनना बेटा, ये जी एक्स की तरह बिहेव कर रहा है, जी एक्स, तो जी एक्स लिखो बेटा सबसे पहले ना, जी एक्स लिखते हैं सर। जी एक्स हमको दिया गया है, क्या दिया गया है बेटा जी एक्स, देखो ना क्या दिया गया है, g x x y cube दिया गया है, एक्स वाई क्यूब। डन है, बिल्कुल डन है सर। अब समझना बात को, हमें जी और जी यहां सेम मिल गया, इसीलिए हमने जी एक्स उठाया था। यार यहां पर हमें अगर सेम मिल जाता तो मजा आ जाता, पर ये तो मिला ही नहीं है सर सेम। <coughs> सर जी ये तो सेम अपन को मिला ही नहीं है, कैसे सेम लाएंगे? सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है। 27x क्यूब को उठाओ और यहां इस x के बदले रख दो, बस बात खत्म हो गई। मतलब तुम लोग एग्जाम में या कॉपी में ऐसा मत बनाना, ये तो मैं समझाने के लिए बनाता हूं, तुम लोग मत बनाना। 27x क्यूब को उठाया और मैंने इसकी जगह रख दिया, और सिर्फ इसकी जगह नहीं, इसकी जगह भी रखना पड़ेगा सर, जहां जहां x वहां वहां चेंज करना पड़ेगा। कर देते हैं सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो जी एक्स की जगह बेटा अपन क्या लिखेंगे, we will write 27x cube, 27x cube, bracket close. Done है? हाँ सर बिल्कुल डन है। 27x cube bracket close. इस x की जगह अगर ये, तो इस x की जगह भी X cube, इस x की जगह भी ये लिखना पड़ेगा। Y cube, लो भैया y cube भी लगा दो, आंसर आ गया। लो this is our answer. Sir ये क्या था, गॉफ ही तो चल रहा था, तो ये इसकी जगह अपन क्या लिख सकते हैं, गॉफ। इसकी जगह अपन लिख सकते हैं गॉफ इज इक्वल टू, या गॉफ ऑफ एक्स लिख लो जो उन्होंने लिखा, 27 एक्स क्यूब और वाई क्यूब, ये आंसर है। अब इसको चाहो तो अच्छे से और अच्छे से सजा के लिख सकते हो बेटा। 27 होता है 3 का क्यूब, एक्स और वाई का क्यूब, तो 3 एक्स और वाई, 3 का क्यूब ये, एक्स का क्यूब, वाई का क्यूब, तो तीनों पे एक क्यूब लगा दो, तो ये भी अपना आंसर हो सकता है। डन सर, ठीक है बेटा, जल्दी से कॉपी कर लो। 15 क्वेश्चंस कंप्लीट, यानी आज इस सेशन में अपने 5 क्वेश्चंस हो गए कंप्लीट। आगे चलते हैं सिक्सटींथ क्वेश्चन पे और देखते हैं सर सोलवा क्वेश्चन, सिक्सटींथ क्वेश्चन क्या है। ठीक है, I am erasing this. <clears throat> ये रहा सिक्सटींथ क्वेश्चन, देखते हैं सर क्या है। इनवर्स की बात हो रही है, इनवर्स निकालो ना यार, कितना आसान है। If the function this this defined by this invertible then find f inverse. Invertible है तो ही इनवर्स निकाला जा सकता है, है ना भाई। देखो 2010 में ये आया है cbsE के पेपर में, ऑल इंडिया ये पेपर फ्लोट हुआ है, तो ध्यान से करो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है सर, अगर हमको if the function this is defined by this, हमें एफ एक्स दिया गया है, क्या दिया गया है, थ्री एक्स माइनस फोर, ठीक है, डन सर। अब वो कह रहे हैं एफ इनवर्स निकालो, चलो एफ इनवर्स निकाल लेते हैं, इजी है सर। देखो इनवर्स कब निकलता बेटा, इनवर्स तब निकलता, इसका इनवर्स, इसका इनवर्स जो है ना एफ इनवर्स एक्स, ये तभी निकलेगा, एफ इनवर्स एक्स ये तभी निकलेगा जब ये फंक्शन वन वन और ऑन टू हो। वन वन ऑन टू का मतलब है बाइजेक्टिव हो, ये फंक्शन वन वन भी, वन वन की भी बिहेव करे और ऑन टू का भी बिहेव करे, बिहेवियर दिखाए, तो ये हो जाएगा वन वन ऑन टू यानी बाइजेक्टिव। और जो फंक्शन बाइजेक्टिव होता है वही फंक्शन इन्वर्टेबल होता है, मतलब वही फंक्शन इनवर्स दे पाएगा। अब अगर ये क्वेश्चन में लिख कर दे दें, first of all prove that this function is invertible and then find its inverse, तब क्या करोगे, तब क्या करोगे भैया? इनवर्स तो मैं तुम्हें ढूंढ के अभी दिखा देता हूं, देखो इनवर्स तो मैं तुम्हें अभी ढूंढ के दिखा देता हूं, ये इजीली हो जाएगा, बहुत आराम से हो जाएगा। इनवर्स वाला अपन एक क्वेश्चन कर चुके हैं सर। सबसे पहला स्टेप होता है इस फंक्शन को लिखो, इस फंक्शन को लिखो f x is equal to three x minus four. दूसरा स्टेप होता है इसकी जगह y लिख लो, let f x is equal to y, f x की जगह y लिख लो, तो ये हो जाएगा y is equal to three x minus four. Clear है? हाँ सर। तीसरा स्टेप होता है सर, इसको जैसे y is equal to लिखा, आप इसको x is equal to कुछ लिखो, x is equal to something, वो कैसे आएगा? सॉल्यूशन करके, थोड़ा सा सॉल्व करके, थोड़ा सा उसको खेल के, तो भैया y is equal to three x minus four जो है उसको y four को यहां भेज दो, तो ये हो जाएगा y plus four is equal to three x.
थ्री यहां आएगा, y plus four is upon three, y plus four upon three is equal to x. Done है सर, बिल्कुल डन है। अब यहां पर हमने x की वैल्यू लिख ली जो हमें बनानी थी sir, y plus four upon three. ये अब लास्ट स्टेप क्या है सर, x और y को इंटरचेंज कर दो, है ना, x की जगह y लिख दो बेटा और y की जगह बेटा x लिख दो, खत्म। तो ये क्या बनेगा, y is equal to x plus four by three. और जैसे ही हमारे पास ये आ जाए, ये आंसर आ गया बेटा, इसकी जगह आप लिख देना जो फंक्शन था अपना fx उसका इनवर्स, तो ये हो जाएगा f inverse x is equal to x plus four by three, और ये अपना आंसर हो गया। This is our answer, done. ठीक है, ये आंसर हो गया एफ इनवर्स। अब यहां एफ इनवर्स निकालना इतना कठिन नहीं था, ये तो इजीली हो गया। प्रीवियसली भी हमने ये क्वेश्चन कर रखा है, है ना, अब हम ऑलरेडी ये क्वेश्चन एक कर चुके हैं ऐसा। सर खास क्या है इसमें, अगर मैं कहूं आपसे कि इस क्वेश्चन में अपन को प्रूफ करना है, अगर मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा एक्सटेंड कर दूं, प्रूव that, prove that, ये बड़ा हो जाएगा आप क्वेश्चन। सीधा ये क्वेश्चन चार मार्क्स का बन गया बेटा, सीधा चार मार्क्स का क्वेश्चन बन गया अभी ये। Prove that function R to R defined by function R to R defined by fx is equal to 3x minus 4 is invertible, is invertible. Prove करो कि ये इन्वर्टिबल है, and then find its inverse, और फिर आप इसका इनवर्स फाइंड करो। ये बात का काम है, ये आता है क्वेश्चन बेटा, ये आता है सीधा सीधा आपको चार मार्क्स में देखने को मिलेगा। अब क्या करें सर, इन्वर्टिबल कैसे प्रूव करें? तो बेटा आपको नॉलेज होगी तो आप इन्वर्टिबल का मतलब समझ जाओगे। इन्वर्टिबल कब होता है फंक्शन? सर इन्वर्टिबल फंक्शन तब होता है जब वन वन भी हो वो फंक्शन, वो फंक्शन वन वन भी हो और ऑन टू भी हो, और ऑन टू भी हो। अगर एक फंक्शन वन वन भी है और ऑन टू भी है तो समझ जाओ वो फंक्शन इन्वर्टिबल है। अब वन वन तो आराम से कराना सीखा है सर अपन ने, चलो वन वन कराते हैं सर इसको। ठीक है, हेडिंग डालते हैं वन वन कि सर हम इसको वन वन प्रूफ कराने के लिए शुरू कर रहे हैं पूरा प्रक्रिया, पूरी प्रोसेसिंग। ठीक है भैया, सबसे पहले हम वन वन कराने के लिए क्या करते हैं सर, हम सबसे पहले दो इनपुट लेट करते हैं x1 और x2। जो इनपुट यहां से आएंगे बेटा, are to are है ना, तो यहां से आएंगे, डोमेन से यहां कोडोमेन, यहां आएंगे आर से। ठीक है, तो हम सबसे पहले लेट करेंगे सर, लेट दो इनपुट्स हैं x1 and x2, और दोनों काहे से आ रहे हैं बेटा, कहां बिलोंग करेंगे, रियल नंबर से, दोनों बिलोंग कर रहे हैं रियल नंबर इनपुट से। ठीक है, अब हम बेटा यहां लेट एक और चीज करेंगे, क्या लेट करेंगे, इन दोनों इनपुट से आउटपुट जो आ रहा है वो दोनों आउटपुट इक्वल है, बस ये मान लो। इस इनपुट की जो इमेज होगी इस एलिमेंट की, क्योंकि ये इनपुट है और इससे आने वाला आउटपुट क्या होगा, f x one, f x one. देखो एक्स, देखो अपने पास अगर एफ एक्स है Three x minus four. अब मैं कहूं यार इसकी जगह एक्स वन डाल दो इनपुट, अगर तुमने इसकी जगह एक्स वन डाला तो यहां भी एक्स वन होगा, तो ये आउटपुट कहलाएगा बेटा एक्स वन का, है ना। एक्स वन का आउटपुट होगा F x one, x one का आउटपुट होगा एफ एक्स वन। तो यहां लेट करो एफ एक्स वन जो एक्स वन का आउटपुट है या इमेज है, और एफ एक्स टू जो एक्स टू का आउटपुट है या इमेज है, वो दोनों इक्वल है। अब इनको सॉल्व करेंगे, ठीक है सर। <clears throat> एफ एक्स वन अगर मैंने यहां लिखा तो यहां भी वन आएगा, तो एफ एक्स वन की वैल्यू है three x one minus four, three x one minus four, तो इसकी जगह लिखेंगे three x one minus four equal f x two, इसकी जगह अगर मैंने यहां एक्स टू लिख दिया तो मुझे यहां भी एक्स टू लिखना पड़ेगा। एफ एक्स टू आया three x two minus four, three x two minus four. Done sir, बिल्कुल डन। काटा पीटी कर लो, माइनस फोर और माइनस फोर कट गया, यहां बचा बेटा three x one is equal to three x two, three x one is equal to three x two. और फाइनली बेटा अपन थ्री से थ्री को काट देंगे, हमारे पास x one equal x two. अगर हमने x one equal x two पा लिया, अगर एक्स वन और एक्स टू आ गया तो लास्ट में लिख देना देयरफॉर एफ इज वन वन, हमारे पास जो फंक्शन है वो वन वन है, तो वन वन तो आराम से प्रूव हो जाता है। ऑन टू कैसे प्रूव करेंगे बेटा बताओ जरा, ऑन टू कैसे प्रूव करेंगे? ऑन टू प्रूव करने के लिए हमें लंबी प्रोसेसिंग करनी पड़ती है, थोड़ी सी लंबी उसकी आप कह सकते हो मेथड थोड़ा सा लेंदी होता है, ठीक है। तो मैं इसको इरेज कर रहा हूं बेटा, <clears throat> मैं सीधा ऑन टू प्रूव करा रहा हूं। वन वन तो ऑलरेडी करा चुके अपन, एफ इज वन वन। अब जो एफ फंक्शन है या एफ एक्स जो फंक्शन है उसको ऑन टू प्रूव कराने के लिए चल रहा है अपन, ठीक है सर। इसको जल्दी से इरेज कर दो। ऑन टू होता क्या है सर, उसकी सबसे पहले तो आपको ऑन टू का मतलब पता होना चाहिए सर। ऑन टू फंक्शन होता क्या है, देखो ऑन टू फंक्शन क्या होता है। On to function is actually दो सेट होते हैं, जैसे अपने पास दो सेट है, ठीक है, दो सेट है, ये रियल नंबर का सेट है क्योंकि रियल टू रियल चल रहा है ना, रियल टू रियल, ठीक है, तो ये भी रियल नंबर का सेट है। अब ऑन टू फंक्शन पता क्या कहता है? ऑन टू फंक्शन कहता है कि दूसरे सेट में जो भी जो भी चीजें हों, जैसे ये रियल नंबर का सेट है, मतलब यहां पॉजिटिव नंबर्स होंगे, नेगेटिव होंगे, रैशनल होंगे, इरेशनल होंगे, जीरो होगा, है, और अपना अपॉन में होंगे, डेसिमल में होंगे, सारे जो आपके मुंह से नंबर निकल सकता है रियल नंबर वो यहां मौजूद होगा, ठीक है सर। ऑन टू फंक्शन कहता है कि सेकंड सेट में, ये फर्स्ट ये सेकंड, सेकंड सेट में जितने भी एलिमेंट्स हैं इन सब के लिए फर्स्ट सेट में कोई ना कोई रियल नंबर होना चाहिए। सबके लिए फर्स्ट सेट में कोई ना कोई एलिमेंट होना चाहिए। Every element in second set must have a pre image in first set. Pre image, यहां जो भी चीजें होती हैं उनको प्री इमेज बोला जाता है। अब ये कैसे हम शो करेंगे सर, इजीली हो जाएगा, देखो जल्दी से करते हैं सर। <clears throat> सुनते हैं ना, सबसे पहले हम फंक्शन लिखते हैं f x is equal to three x minus four.
ठीक है, अब इसकी जगह दूसरा स्टेप होता है, इसकी जगह y लिख दो, y is equal to three x minus four, और अब x is equal to something बनाओ, तो y plus four is equal to three x, x की वैल्यू आ जाएगी बेटा y plus four upon three, ये x की वैल्यू आ गई। और इसको थोड़ा हाईलाइट कर दो, थोड़ा इसको हाईलाइट कर दो, ठीक है सर, ये x की वैल्यू आ गई, ठीक है, डन है सर। हाँ, अब शुरू करते हैं अपन y से। ऑन टू में हमेशा y से शुरू किया जाता है, ठीक है। ये हो गया पहला सेट, ये हो गया दूसरा सेट। पहला सेट क्या है बेटा, रियल नंबर है ना, रियल नंबर है पहला सेट, और दूसरा सेट भी रियल नंबर है, ठीक है। जो इनपुट, जो x होता है, जो इनपुट है वो आता है बेटा यहां से, है ना, पहले वाले सेट से x यहां से आएगा, और जो आउटपुट होता है वो आता है यहां से, दूसरे वाले सेट से। हम आउटपुट के लिए चेक करेंगे, हम चेक करेंगे रियल नंबर, y सारे रियल नंबर्स हैं, y positive भी है, y negative भी है, y zero भी है, y rational भी है, y irrational भी है। थोड़ा जल्दी करूंगा। अगर मान के चलो y यहां कोई नेचुरल नंबर है, मान के चलो y कोई एक नेचुरल, क्योंकि y एक रियल नंबर है, y एक रियल नंबर है, तो हो सकता है y positive हो, नेचुरल नंबर हो, वन टू थ्री फोर फाइव। तो अगर मैंने y की जगह यहां वन रख लिया, चलो एक नेचुरल नंबर वन रख लूं या टू रख लूं या थ्री रख लूं, तो ये क्या आएगा, one plus four five, five upon three. तो x क्या आ जाएगा बेटा, x आ जाएगा फाइव अपॉन थ्री। क्या ये फाइव अपॉन थ्री इस सेट में अवेलेबल है? X फाइव अपॉन थ्री आया बेटा, फाइव अपॉन थ्री एक रैशनल नंबर है, रैशनल नंबर एक रियल नंबर होता है, x जो है वो रियल नंबर है। क्या x यहां होगा? बिल्कुल होगा सर, फाइव अपॉन थ्री यहां बिल्कुल होगा, फाइव अपॉन थ्री बिल्कुल होगा। मतलब y की जगह अगर मैंने वन रख दिया तो इस वन के लिए यहां, यहां एक फाइव अपॉन थ्री मौजूद होगा बेटा, मतलब ये वन कनेक्टेड है यहां, वन कनेक्टेड है यहां, ठीक है सर। तो नेचुरल नंबर टू लिखूंगा तो two plus four six, six upon three, six upon three will be two, तो टू के लिए टू मौजूद होगा। जैसे यहां टू है तो टू के लिए सर यहां पर टू मौजूद होगा। y की जगह टू रख के देख लो, चलो y की जगह टू रख के देख लो, तो यहां टू रखूंगा, x is equal to two plus four six, six upon three, two आएगा बेटा। तो टू के लिए टू होगा बेटा मौजूद। क्यों होगा? क्योंकि यहां पर टू आएगा बेटा, आर जो x है ना वो रियल नंबर है, टू भी तो एक रियल नंबर है, तो टू यहां मौजूद होगा। तो मुझे समझ में आ गया y सारे नेचुरल नंबर्स के लिए, जितने भी y natural numbers हैं उनके लिए यहां x मौजूद हैं, यहां x है, ठीक है सर। ऐसे ही बच्चों आप सारे के सारे चेक करोगे, कौन कौन से sir, y is equal to one कर लिया, टू कर लिया, ठीक है सर। अब y is equal to zero कर लेना, y is equal to zero कर लेना, क्या कर लेना बेटा, y is equal to zero. चलो मैं करके दिखा देता हूं।
Sir y is equal to zero check कर लेते हैं, ठीक है, होल नंबर 0 1 2 3 4 5, ठीक है सर। तो 0 प्लस फोर अपॉन थ्री तो x आ जाएगा फोर अपॉन थ्री। क्या फोर अपॉन थ्री बिलोंग करता है रियल नंबर से? बिल्कुल सर, यहां फोर अपॉन थ्री बिल्कुल मौजूद होगा। जीरो के लिए यहां फोर अपॉन थ्री कनेक्टेड होंगे, तो जीरो भी आ गया। मतलब सारे होल नंबर्स के लिए जितने भी y होल नंबर्स है उनके लिए r में पहले वाले सेट में x मौजूद है, बिल्कुल मौजूद है सर, ठीक है सर, डन हो गया। अब नेगेटिव कर लेते हैं सर, अब नेगेटिव कर लेते हैं, x की y की जगह माइनस वन रख लो, तो minus one plus four three, three upon three x की वैल्यू वन आ गई सर। अगर यहां y माइनस वन है तो इसके लिए जो y की वैल्यू माइनस वन है तो x भी वन होगा। अब माइनस टू रख लेते हैं सर, y की जगह माइनस टू रख लेते हैं, minus two plus six, minus two plus four हो जाएगा टू अपॉन थ्री, तो x की वैल्यू आएगी सर टू अपॉन थ्री। क्या two upon three real number में होगा? बिल्कुल होगा सर, रियल नंबर में टू अपॉन थ्री बिल्कुल होगा। तो यहां माइनस टू जो है वो टू अपॉन थ्री से कनेक्टेड है। मतलब सारे नेचुरल नंबर्स जो y सारे नेचुरल नंबर्स हो सकते हैं उनके लिए यहां कुछ ना कुछ मौजूद है, कनेक्शन मौजूद है। Y जीरो यानी कि होल नंबर बिल्कुल जीरो के लिए यहां मौजूद है। Y जितने भी इंटीजर्स हैं नेगेटिव इंटीजर्स उनके लिए भी यहां मौजूद है। y रैशनल, y इरेशनल कुछ भी रख दोगे तुम, सारे y के लिए यहां x मौजूद रहेगा। X बोले तो फर्स्ट सेट में कनेक्शन मौजूद रहेगा। तो अपन लास्ट में क्या लिखेंगे, for all y, for all y जितने भी y हैं that belongs to second set, second set बेटा रियल नंबर का है। We have, हमारे पास हैगा क्या है, we have x that belongs to first set यानी r। हमारे पास यहां x है, हर y के लिए यहां x है, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, f हुआ onto, f is onto। और बेटा अगर f वन वन भी है ऑन टू भी है तो लास्ट में लिख देना f is bijective. Bijective का मतलब है वन वन ऑन टू दोनों, ठीक है। और f बाइजेक्टिव है तो इसका मतलब f is invertible. A bijective function is an invertible function. जल्दी से कॉपी कर लो, फिर अपन चलते हैं आगे और देखते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 क्या है, ठीक है। 17 खत्म करते हैं, 17, 18, 19, 20, चार और बचे। चलो moving on to next question number 17, इसको इरेज कर दो सर। ये रहा 17th question. Check whether the relation defined on the set this as r is equal to इतना is reflexive, symmetric और ट्रांजिटिव। देख लेते हैं सर। <clears throat> अभी आया अच्छा सा क्वेश्चन कोई। सर जी एक सेट दिया गया है अपन को ए, ठीक है, क्या दिया है 1 2 3 4 5, ठीक है, 1 2 3 4 5। हमारे पास इस सेट ए के अंदर पांच एलिमेंट्स हैं। डन, बिल्कुल डन। एक रिलेशन दिया गया है हमको आर, है ना, एक रिलेशन दिया। अच्छा एक बात ध्यान रखना, रिलेशन का आर आप नॉर्मल बनाया करो और रियल नंबर का आर, रियल नंबर वाला आर आप थोड़ा सा डिजाइनदार बनाया करो, ऐसा थोड़ा सा बोल्ड। रियल नंबर का आर थोड़ा सा अच्छा लगना चाहिए दिखने में कि हाँ ये रियल नंबर का सेट आर है, और रिलेशन का आर एक नॉर्मल बनाया करो, ठीक है, डन सर। चलो तो ये रिलेशन का आर हो गया, इज इक्वल टू अपन को दिया गया है रिलेशन, रिलेशन अपन को एक तरह से सेट बिल्डर फॉर्म में दिया गया है, डिकोड करना पड़ेगा। ए कॉमा बी, ठीक है sir, A comma B bracket close such that A such that B is equal to A plus one bracket close, ठीक है। पता करो ये रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है कि नहीं, ठीक है। पता करने से पहले मैं चाहता हूं कि अपन रिलेशन निकाल लें, रिलेशन को रोस्टर फॉर्म, असली रिलेशन निकाल लें। ये रिलेशन जो है ना, ये अपन को एक तरह से पहेली बना के दे दिया गया, ये रोस्टर फॉर्म में है। चलो रिलेशन निकालते हैं पहले, रोस्टर फॉर्म कह रहा हूं यार, सॉरी, सेट बिल्डर फॉर्म में है। अब रोस्टर फॉर्म में अपन कन्वर्ट करते हैं रिलेशन को। अपन रिलेशन में देखेंगे एग्जैक्टली कौन कौन से ऑर्डर्ड पेयर्स आ रहे हैं। लेकिन अपन निकाल सकते हैं क्या? हाँ यहां निकाल सकते हैं, क्योंकि यहां पर जो ए है उसमें पांच एलिमेंट्स हैं। अभी तो मैं पूरी प्रक्रिया बताता हूं, पूरा प्रोसेस बताता हूं, सुनो। <clears throat> बात नंबर एक, सर हमें पता है कि जो रिलेशन होता है ना, ये सबसेट होता है। काहे का सबसेट होता है सर? ये सबसेट होता है कार्टेशियन प्रोडक्ट का। काहे का? कार्टेशियन प्रोडक्ट का, क्रॉस प्रोडक्ट का, ठीक है सर, कार्टेशियन प्रोडक्ट का, ठीक है, डन। कार्टेशियन प्रोडक्ट को मैं इरेज करता हूं सर, मैं लिख देता हूं ए क्रॉस बी। एक सेट ए है, एक सेट बी है, उनका ए क्रॉस बी, ठीक है सर। पर यहां तो बी सेट है ही नहीं है, यहां तो सिर्फ एक ही सेट है ए। तो ध्यान से पढ़ो, ऑन या इन या टू, ऑन इन टू, तीन शब्द होते हैं, O N on, on set A या इन सेट ए या टू सेट ए। इन तीनों में से कुछ एक चीज यूज हुई है क्या? ऑन सेट ए, ऑन आ गया ना। अगर आ जाए ऑन सेट ए या इन सेट ए या in set A, on set A या टू सेट ए, इन तीनों में से कुछ भी दिख जाए समझ जाना सर यहां पर ए क्रॉस बी की जरूरत ही नहीं है, यहां ए क्रॉस ए हो रहा होगा। मतलब फर्स्ट एलिमेंट भी सेट ए से, सेकंड एलिमेंट भी सेट ए से। मैं समझ गया सर कि यहां एक्स कॉमा वाई जो आ रहा है, एक्स कॉमा वाई, ये पहले सेट से होगा, ये दूसरे सेट से होगा। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई? यस सर। तो अपन क्या कहेंगे? अपन कहेंगे बेटा यहां गौर से सुन लो, अपन कहेंगे कि ये जो ए है ना, दिस ए बिलोंग्स, सॉरी, यहां से एक्स आएंगे, यहां से हमारे ऑर्डर्ड पेयर के एक्स आएंगे और यहां से हमारे ऑर्डर्ड पेयर के वाई चले आएंगे। बात क्लियर है? Done sir. तो ए क्रॉस ए को हम लिखेंगे कैसे? थोड़ा सा ए क्रॉस ए निकालना नहीं है पूरा, नहीं तो तुम निकालने बैठ जाओ। ए क्रॉस ए कैसा दिखेगा सर? सर ऐसा दिखेगा, one two three four five, four five, ठीक है, ये ए सेट है, क्रॉस ये भी ए सेट है, one two three four and five. Done sir, बिल्कुल डन, ठीक है। अब सुनते हैं ना जी सर, ये कैसे होगा, थोड़ा दिमाग लगाते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट सबको आता है। सुनो क्या आएगा, ए क्रॉस ए में क्या आएगा, सोचना जरा, ए क्रॉस ए के अंदर आएगा क्या सर? ए क्रॉस ए के अंदर आएगा वन कॉमा वन, ठीक है, वन, देखो वन कॉमा वन हो गया, यस सर, फिर वन कॉमा टू होगा, फिर वन कॉमा थ्री होगा, फिर वन कॉमा फोर होगा, ऐसे ही चलता ना? हाँ सर ऐसे ही चलता है, ठीक है, बहुत इजी चीज है, कोई भी ऐसी कोई टफ चीज नहीं है, ठीक है sir. One comma two, one comma three, one comma four, one comma five, one comma six, one comma seven, one comma eight, one comma five तक आएगा, one comma two, one comma three, one comma four, one comma five, फिर two comma one, two comma two, two comma three, two comma four, two comma five, फिर three comma one, three comma two, three comma three, three comma four, three comma five, फिर four comma one, four comma two, four comma three, four comma four, four comma five, फिर five comma one, five comma two, five comma three, five comma four और फाइव कॉमा फाइव, ये आखिरी होगा। Twenty five proper elements, proper ordered set आएंगे, पूरे ट्वेंटी फाइव सेट ऑर्डर्ड पेयर्स आएंगे, ठीक है सर, ये पूरे ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। अब इनमें से उठा के हमें अपना रिलेशन बनाना है, इन्हीं में से उठा के हमें अपना रिलेशन बनाना है। अब ध्यान से सुनना बेटा, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ सर बताओ क्या है इंपॉर्टेंट बेटा, ध्यान से सुनो। ये जो चीजें लिखी है ना, ये ए कॉमा बी पुकार रहे हैं ये लोग, A comma B, A comma B, इसको ये ए कॉमा बी पुकार रहे हैं, एक्स कॉमा वाई नहीं बोला इन्होंने, ए कॉमा बी बोला, तो अपन भी ए कॉमा बी बोलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ये सब ए कॉमा बी है, ठीक है, ए कॉमा बी, ठीक है। अब यहां पर जो ए आएगा वो यहां से आएगा पहले सेट से, ठीक है सर, और जो बी आएगा वो दूसरे सेट से आएगा। अब दोनों ही सेट इक्वल है, सेम है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, डन। अब मेरी बात सुनो, अपन को ये वाली डेफिनेशन फॉलो करानी है, ये वाली कंडीशन ध्यान से फॉलो करानी है, b is equal to A plus one. अब ये चीज यहां पर चलेगी main, b is equal to A plus one, done. A कहां से आ रहा? ए आ रहा वन यहां से, बी आ रहा यहां से। अब सुनते जाना मेरी बात, ठीक है, ध्यान से सुनना। हाँ सर, अगर मैंने ए, ए क्या लिख सकता हूं मैं, मैं ए लिख सकता हूं यहां से, वन लिख सकता हूं, ए लिख सकता हूं, टू, ए थ्री, ए फोर, ये सब लिख सकता हूं मैं, ठीक है, डन सर। अब अगर मैं ये ए की जगह वन लिख दूं, सपोज मैंने लिखा ए की जगह वन, तो ये क्या आएगा, b is equal to one plus one, क्या आएगा बेटा, टू, बी टू आया। क्या बी जिस सेट से आ रहा है उसमें टू है? हाँ सर टू है। तो इसका मतलब हमारा जो फेवरेबल ऑर्डर्ड पेयर है वो वन कॉमा टू है, वन कॉमा वन नहीं आएगा सर, वन कॉमा टू आएगा। तो हमारे रिलेशन में सबसे पहला जो हमें ऑर्डर्ड पेयर मिला वो मिला वन कॉमा टू।
क्लियर है? हंड्रेड परसेंट क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। दूसरा, अगर मैंने ए की जगह टू रख दिया तो बी क्या आएगा सर? चलो देख लेते हैं। B is equal to A plus one ये दिया है, तो b is equal to A की जगह मैंने टू रखा, टू प्लस वन बी आया थ्री। क्या बी थ्री आ सकता है? बी यहां से आएगा, इसके अंदर थ्री है, बिल्कुल सही। टू कॉमा थ्री हमारा दूसरा आ गया बेटा, टू कॉमा थ्री हमारा दूसरा ऑर्डर्ड पेयर आ गया। समझ रहे हो कि नहीं? यस सर, बिल्कुल अच्छे से समझ रहे हैं। डन सर, बिल्कुल डन सर। अच्छा, अब एक ही जगह टू रख लिया, अब एक ही जगह अगर मैंने थ्री रखा तो चलो सर देखते हैं एक ही जगह थ्री रखने पर क्या आता है। ठीक है, एक ही जगह थ्री रख लेते हैं। B is equal to three plus one, तो थ्री प्लस वन तो फोर होता है सर, तो बी क्या आया? फोर। क्या बी फोर आ सकता है? हाँ सर, बी फोर आ सकता है, बिल्कुल। बी जो है ए सेट से आएगा, फोर आ सकता है, तो थ्री कॉमा फोर हो गया। क्या बात है, थ्री कॉमा फोर, तो यहां लिखेंगे हम थ्री कॉमा फोर। ऐसे ही बच्चों फोर कॉमा फाइव आ जाएगा। डन सर, बिल्कुल डन। फोर कॉमा फाइव आ गया, ठीक है, पक्का फोर कॉमा फाइव आएगा? हाँ सर आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि अगर मैंने ए की जगह फोर लिख दिया, ए की जगह फोर लिख दिया, b is equal to A plus one, तो b is equal to four plus one, a की जगह फोर, फोर प्लस वन फाइव, तो b कितना आया बेटा? b आ गया फाइव। B आ गया फाइव। क्या b फाइव आ सकता है? B इससे आएगा, b फाइव, हाँ सर बिल्कुल फोर कॉमा फाइव आएगा, तो b फाइव आ गया, बिल्कुल सही है, फोर कॉमा फाइव आ गया। अब आगे नहीं आ पाएंगे, क्यों नहीं आ पाएंगे? अगर मैंने ए की जगह फाइव लिख दिया, अगर मैंने ए की जगह फाइव लिख दिया तो क्या होगा sir? B is equal to A plus one चाहिए सर हमें, ठीक है, फाइव प्लस वन सिक्स आएगा, b is equal to five plus one six आएगा। अब ये सिक्स तो है ही नहीं है यार, ये सिक्स जो b है, b किस इस सेट से आ रहा, b के अंदर तो सिक्स है ही नहीं है, तो फाइव कॉमा सिक्स नहीं आ सकता, खत्म हो गया, अब कुछ नहीं आएगा। ठीक है, समझ में आ रही है बात? यस सर। अब अपन इस सेट को अपन बंद कर देंगे। अब अपन शुरू करेंगे चेक करना कि ये रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है या नहीं। इतना कॉपी कर लो क्योंकि अब सिर्फ ये लिखूंगा मैं, जल्दी से कॉपी कर लो, आपको सिर्फ और सिर्फ अब ये वाली व्हाइट लाइन देखने को मिलेगी। डन सर, बिल्कुल डन। इसको इरेज कर रहा हूं, one two two three three four four five. ठीक है, हमारे पास रिलेशन आ गया सर, हमारे पास रिलेशन आ गया। रिलेशन के अंदर क्या आया बेटा? वन टू, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज, टू थ्री, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज, <clears throat> थ्री फोर, ब्रैकेट क्लोज, फोर फाइव, बंद कर दिया। सुनते जाओ ना जी सर। ये रिलेशन आ गया सुंदर सा। अब किस सेट पे बात हुई थी वो सेट लिख लो जरा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सेट ए चल रहा था सर, है ना, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, one two three four and five, bracket close. सुनते जाना मेरी बात जी सर। नंबर वन, चलो चेक करो ये रिलेशन रिफ्लेक्सिव है कि नहीं। ठीक है, रिफ्लेक्सिव रिलेशन, पूरा ऐसे ही लिखोगे तुम, ठीक है, एग्जाम में आ गया या कॉपी में जब सॉल्व करो ना तो बिल्कुल ऐसे ही सुंदर राइटिंग में एक एक लाइन लिखना बेटा, वही तुम्हारे काम की चीज होगी। अब रिफ्लेक्सिव रिलेशन क्या होता है सर? रिफ्लेक्सिव रिलेशन तो सेट के हिसाब से चलता है। हाँ बिल्कुल सही, सेट देखेगा भाई कि रिफ्लेक्सिव रिलेशन किस सेट से बना, सेट ए क्रॉस ए यानी ए देखेगा, ठीक है। रिफ्लेक्सिव रिलेशन सेट देखता है पहले। अब इसने सेट देखा और इसने कहा सेट के अंदर कौन कौन है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है। अब रिफ्लेक्सिव रिलेशन डिमांड करता है कि अगर रिलेशन के अंदर one comma one, two comma two, three comma three, four comma four, five comma five, अगर ये पांचों है तो ही मैं रिफ्लेक्सिव कहलाऊंगा। अब रिफ्लेक्सिव रिलेशन कहता है कि भाई साहब हमें ए कॉमा ए चाहिए, ए कॉमा ए बिलोंग करना चाहिए रिलेशन में, रिलेशन में a comma a same comma same आना चाहिए। और कौन कौन से सेम कॉमा सेम सर? जो ए के अंदर जितने भी एलिमेंट है, तो अपन लिखेंगे फॉर ऑल, इसको फॉर ऑल बोलते हैं, फॉर ऑल ए, जो ए है वो कहां से आ रहा है, for all A that belongs to set A, मतलब ये ए वन हो जाएगा, ये ए टू हो जाएगा, तो वन कॉमा वन भी चाहिए मुझे रिलेशन में, टू कॉमा टू भी चाहिए, थ्री कॉमा थ्री चाहिए, four comma four, five comma five, पर यहां मौजूद नहीं है ना वन कॉमा वन है ना टू कॉमा टू, सारे चाहिए और सारे वन कॉमा वन भी, टू कॉमा टू भी, थ्री कॉमा थ्री भी, फोर कॉमा फोर भी, फाइव कॉमा फाइव भी, है ही नहीं है, एक भी नहीं है। अपन क्या बोलेंगे? अपन बोलेंगे रीजन लिखना पड़ेगा ना, तो अपन कहेंगे बेटा one comma one does not belongs to R, फिर लिख देना आप two comma two does not belongs to R, three comma three does not belongs to R, four comma four does not belongs to R, है ना, ऐसे लिखते जाना और लिख देना बेटा no this is not a reflexive relation. Reflexive खत्म, रिफ्लेक्सिव खत्म, ठीक है। दूसरा सर सेकंड है अपना ट्रांजिट, सॉरी सिमेट्रिक, सेकंड है सिमेट्रिक रिलेशन। <clears throat> सर जी सेकंड है सिमेट्रिक रिलेशन, ठीक है भैया। अब सिमेट्रिक रिलेशन क्या है दोस्त, ध्यान से सुनो, सिमेट्रिक रिलेशन क्या है? तो सिमेट्रिक भी नहीं है ये, ये सिमेट्रिक भी नहीं है, अभी बताता हूं क्यों नहीं है सर। पहले आंसर लिख देता हूं मैं, सिमेट्रिक भी नहीं है और ये ट्रांजिटिव भी नहीं है, मैं बताता हूं क्यों नहीं है। सिमेट्रिक क्या डिमांड करता है? सिमेट्रिक को सेट से कोई मतलब नहीं है, सेट से सिर्फ रिफ्लेक्सिव को मतलब होता है। रिफ्लेक्सिव रिलेशन कहता है मुझे सेट बताओ सबसे पहले किस सेट की चल रही थी। इन्होंने बताया सेट ए की चल रही है भैया। सेट ए के अंदर उसने पूछा कौन कौन है, इसने बताया वन टू थ्री फोर फाइव। बस रिफ्लेक्सिव रिलेशन ने कह दिया कि तुम पता करो रिलेशन के अंदर वन कॉमा वन है या नहीं, टू कॉमा टू है या नहीं, थ्री कॉमा थ्री है या नहीं। एक भी अगर मिस हो गया वन, मान के चलो वन कॉमा वन हो, थ्री कॉमा थ्री भी है, टू कॉमा टू भी है, फोर कॉमा फोर भी है, बस फाइव कॉमा फाइव नहीं है, मान के चलो फाइव कॉमा फाइव नहीं है, तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। सारे चाहिए इसको डबलेट में, one one two two three three four four five five, है ना। सिमेट्रिक में ऐसा कुछ नहीं है, सिमेट्रिक सेट के हिसाब से नहीं चलता, सिमेट्रिक ऑर्डर्ड पेयर्स के हिसाब से चलता है। सिमेट्रिक कहता है बेटा कि अगर रिलेशन के अंदर ए कॉमा बी है अगर रिलेशन के अंदर ए कॉमा बी है, बिलोंग कर रहा है रिलेशन में, then implies कि भैया बी कॉमा ए भी रिलेशन में बिलोंग करना चाहिए। मतलब क्या है सर, अगर रिलेशन में वन कॉमा टू है तो इसका उल्टा भी रिलेशन में होना चाहिए टू कॉमा वन। क्या टू कॉमा वन दिख रहा है? नहीं है सर, बस टू कॉमा वन नहीं है ना, नहीं है, आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं है, छोड़ो। अपन क्या कहेंगे, अपन कहेंगे <coughs> कि ये सिमेट्रिक नहीं है। अपन कहेंगे बेटा वन कॉमा टू तो बिलोंग कर रहा है, it belongs to relation R, one comma two तो रिलेशन में है पर इसका उल्टा नहीं है, बट इसका उल्टा टू कॉमा वन रिलेशन में बिलोंग नहीं कर रहा है। बस ये हो गया, this is the reason, symmetric नहीं है। और लिखना है और लिख देना, टू कॉमा थ्री तो बिलोंग कर रहा है आर से, पर इसका उल्टा थ्री कॉमा टू बिलोंग नहीं कर रहा है। थ्री कॉमा फोर तो बिलोंग कर रहा है, पर इसका उल्टा फोर कॉमा थ्री कहीं नहीं है। बात दमदार है, समझ में आ गई? Yes sir. तीसरा देखते हैं सर, तीसरे की बात कर लेते हैं, which is transitive, जो सबसे ज्यादा नाटक करता है, जो सबसे ज्यादा जिद्दी है, सबसे ज्यादा बच्चों को कठिन लगता है ट्रांजिटिव। पर एक्चुअली कठिन नहीं है, बस थोड़ा सा ज्यादा सोचने पर मजबूर करता है ट्रांजिटिव आपको, ठीक है। तो चलो भैया ट्रांजिटिव देखते हैं। लास्ट ट्रांजिटिव, ये ट्रांजिटिव रिलेशन है या नहीं सर देख लेते हैं, कोई बात नहीं, पहले ट्रांजिटिव समझते हैं। ट्रांजिटिव I guess मैं तुमको समझा चुका हूं, है ना, एक क्वेश्चन अपन ने किया था ट्रांजिटिव का, जाने शायद फर्स्ट क्वेश्चन ही था। देखते हैं ट्रांजिटिव क्या होता है, ध्यान से सुनो सर। ट्रांजिटिव में पहले दो चीजें हमें ढूंढनी पड़ती हैं, अगर वो दोनों चीजें मिल जाएं तब हम तीसरा चेक करेंगे कि ट्रांजिटिव है या नहीं। देखो ट्रांजिटिव चेक करने की दो कंडीशन होती है, if this belongs to this and this belongs to this. अगर वो दोनों फुलफिल हो गई, अगर वो दोनों कंडीशन पूरी हो गई, तब हम कहेंगे कि हाँ ये ट्रांजिटिव है। वो दो कंडीशंस क्या है, ध्यान से सुनो सर। अगर हमारे पास इफ ए कॉमा बी हमारे रिलेशन में है और हमारे पास बी कॉमा सी भी रिलेशन में है, then then A comma C should also be related to R. मैं बताता हूं क्या है, आपको पहले इन दो कंडीशंस को फुलफिल कराना पड़ेगा, इन दो कंडीशंस को। मतलब ये है क्या सर, बताता हूं, है ना, डिटेल में बताता हूं, सुनो। ए कॉमा बी और बी कॉमा सी, ये दो चीजें हमारे रिलेशन में होनी चाहिए। इन दोनों चीजों में जरा तुम कुछ देखो, कुछ कॉमन है। हाँ सर, सीधी सीधी बिल्कुल घटिया भाषा में बताऊं, बिल्कुल घटिया रॉ लैंग्वेज में बताऊं तो भैया एक ऑर्डर्ड पेयर ऐसा हो और दूसरा ऑर्डर्ड पेयर ऐसा हो कि दोनों ऑर्डर्ड पेयर में आप अच्छे से नोटिस करो कि यार एक का आखिरी सेकंड एलिमेंट और दूसरे का फर्स्ट एलिमेंट मैच कर जाए, अगर ऐसे ऑर्डर्ड पेयर्स मिले तब जाके तुम ये चेक करोगे, तब जाके तुम्हें ये चेक करना पड़ेगा। अगर तुम्हें ऐसी दो कंडीशन नहीं मिली तब तुम ये कंडीशन चेक नहीं करोगे। अब देखते हैं यहां एग्जाम्पल, जैसे one comma two, two comma three यहां लिखते हैं सर, ठीक है, देखते जाना, one comma two bracket two comma three. अब ये दोनों बिल्कुल सटीक बैठ रहे हैं एग्जाम्पल पे। कैसे सटीक बैठ रहे हैं देखो बताता हूं। इसमें आखिरी में क्या है टू, इसमें आखिरी में बी था, इसमें शुरू में क्या है टू, इसमें शुरू में बी था। सुनो, इस ऑर्डर्ड पेयर का आखिरी बी, इस ऑर्डर्ड पेयर का पहला एलिमेंट बी, तो मैच कर गए। इसका लास्ट एलिमेंट, इसका फर्स्ट एलिमेंट मैच कर गया, इसका लास्ट एलिमेंट टू, इसका फर्स्ट एलिमेंट टू मैच कर गया। तो इसका मतलब ऊपर वाली कंडीशन इन दोनों ऑर्डर्ड पेयर्स ने पूरी कर दी, है ना। समझ में आ गई? यस सर। तब जाके अपन इन सेम सेम वालों को कट कर देंगे, भूल जाएंगे, मतलब ऐसा काटना नहीं, सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूं। वन कॉमा थ्री चेक करेंगे अपन, वन कॉमा थ्री अगर ये हमारे रिलेशन में है तब हम कहेंगे कि हाँ ये हमारा ट्रांजिटिव है। क्या वन कॉमा थ्री है? है ही नहीं है सर, है ही नहीं है वन कॉमा थ्री। तो अपन क्या कहेंगे, अपन यहां लिखेंगे भाई कि वन कॉमा टू तो हमारा बिलोंग कर रहा है आर से, ये टू पे खत्म हुआ, and two comma three, and two comma three भी हमारा रिलेशन आर में है, हमारा रिलेशन आर को बिलोंग कर रहा है। तो सर इसका लास्ट टू, इसका शुरू में टू, टू से टू हम काट देंगे, one comma three answer. One comma three हमारा बिलोंग करना चाहिए, वन कॉमा थ्री बिलोंग नहीं कर रहा है आर में, तो ये भी हमारा ट्रांजिटिव भी नहीं है। तो ये हमारा आंसर आ गया कि given relation is neither reflexive nor transitive, मतलब कोई भी नहीं है यार, नीदर नॉर तो दो ही चीजों के लिए यूज होते हैं। अपन कहेंगे कि given relation is not reflexive, not symmetric and not transitive. जल्दी से कॉपी कर लो, आगे चलते हैं। चलो भाई नेक्स्ट अठारहवां क्वेश्चन देख लेते हैं, एटीन्थ। इसको इरेज कर रहा हूं मैं, ठीक है, इसको इरेज कर दिया, this is eighteenth, done sir. चलो भैया, let a function f which goes from N to Y, ठीक है, नेचुरल नंबर से वाई तक जा रहा है, ठीक है, be a function defined as f x, ठीक है, सुनते जाना बेटा, एफ एक्स, ठीक है, अरे बन जा भाई, f x is equal to four x plus three. अच्छा ये फंक्शन कहां से जा रहा है, एन से y, function is going from N to Y, natural number से वाई तक जा रहा है, ठीक है।
Okay, where y is equal to इतना, ठीक है। देखो नेचुरल नंबर का सेट तो अपन को पता है, y नहीं पता तो चलो y पता कर लेते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनना जरा, y पता करना जरूरी है बेसिकली, ठीक है। Show that f is invertible. सुनो मेरी बात सुनो, यहां बच्चे क्या करेंगे ना, सीधा इन्वर्टेबल शो करना शुरू कर देंगे, यानी कि देखो एक क्वेश्चन तो अपन कर ही चुके हैं इन्वर्टेबल वाला। अगर किसी फंक्शन को इन्वर्टेबल शो करना है तो उसको बस दो चीजें शो कर दो कि वो फंक्शन अपना वन वन है, दो वो फंक्शन अपना वन वन है और वो फंक्शन अपना ऑन टू है, बस इतना शो कर दो, काम हो जाएगा। <clears throat> लेकिन ये बाद में करो, पहले एन और वाई तो पता कर लो ये सेट है क्या, ठीक है सर। सुनते जाना बेटा, हमें यहां पर कुछ कंडीशंस दी गई हैं, ठीक है। क्या y जो सेट है, ये वाला सेट, ठीक है, ये इस सेट के बारे में हमें इंफॉर्मेशन दी गई है, is equal to y belongs to natural number. पहली चीज, यहां इस सेट में जो भी चीजें आएंगी, जो भी नंबर आएंगे वो नेचुरल नंबर होंगे, यानी one two three four five six seven eight, इन्हीं में से कुछ ना कुछ आएगा, ठीक है sir. And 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 such that y is equal to four x plus three, y is equal to four x plus three. बात डन है बेटा, बात डन है, यस सर। अब अपन इसको थोड़ा डिकोड करते हैं, डिकोड करना पड़ेगा बेटा। इतने पार्ट को अलग उठा के लिखो, ठीक है सर, अलग उठा के लिख लिया, y is equal to four x plus three, ठीक है। अब y पता करना है अपन को, अपन को बेसिकली देखो y, सुनना गौर से सुनना मेरी बात, ठीक है, मेरी बात ध्यान से सुनना। ये x है क्या sir? y is equal to four x plus three, ये x है क्या? ये जो x आएगा ये इनपुट है, ये यहां से निकलेगा बेटा, यहां से, इसके अंदर से x आएगा, है ना। और ये जो आउटपुट है ये y, ये अपन को छोटा y देगा। कैपिटल Y एक सेट का नाम है, छोटा y उसके अंदर के एलिमेंट्स है, ठीक है सर। तो हमें y पता करने हैं, मतलब हमें कैपिटल Y वाले सेट में जो छोटे छोटे एलिमेंट्स आ रहे हैं वो पता करने हैं। <clears throat> अगर हम x पे ध्यान दें तो x क्या है? नेचुरल नंबर है सर। X क्या है? नेचुरल नंबर है सर, ध्यान से सुनना, ठीक है। X नेचुरल नंबर है तो x नेचुरल नंबर यहां पुट करना शुरू करो, यहां x नेचुरल नंबर पुट करना शुरू करो, चलो करते हैं सर, है ना। तो x की जगह हम सबसे पहले क्या लिख सकते हैं सर? X की जगह हम सबसे पहले वन लिखेंगे क्योंकि नेचुरल नंबर है x, ठीक है। तो y कितना आएगा? Four into one, four plus three seven, तो y सेवन आ जाएगा, ठीक है सर। फिर हमने x की जगह सर टू रखा, x की जगह हमने टू रखा, तो y क्या आएगा सर? ध्यान से सुनो, टू फोर टू एट और नाइन टेन इलेवन, y आया सर इलेवन, y आया इलेवन। सर x की जगह फिर हमने थ्री रखा तो क्या आएगा सर? X की जगह अगर हमने थ्री रखा तो फोर थ्री ट्वेल्व, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, y आएगा फिफ्टीन। बेटा ऐसे ये कहानी चलती चली जाएगी, ऐसे ये कहानी चलती चली जाएगी। तो y सेट क्या आएगा बेटा? ध्यान से सुनना, y सेट जो आएगा, इसको थोड़ा साइड में कर दूं मैं, <clears throat> Y जो सेट आएगा उसके अंदर सेवन, इलेवन, फिफ्टीन ये आएंगे सर, ठीक है। Y कितना आया यहां लिख लेता हूं मैं, function f is going from natural number का सेट, नेचुरल नंबर का सेट ये होता है बेटा वन टू थ्री फोर फाइव, है ना, डॉट डॉट डॉट, बहुत सारे जा रहे हैं सर ये, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। ये क्या है सर, ये n है, एरो एरो y। अब हमें y set लिखने की जरूरत है और y set के अंदर छोटे y आ रहे हैं, छोटा y है ना, y set के अंदर स्मॉल y है और स्मॉल y की सबसे पहली वैल्यू सेवन आई x1 रखने पर, x1 रखने पर जो स्मॉल y आया वो सेवन आया, फिर इलेवन, फिर फिफ्टीन। तो यहां सेवन लिखा सर, फिर इलेवन लिखा सर, फिर फिफ्टीन लिखा सर। कुछ देख रहे हो कितने कितने का गैप आ रहा, कितने कितने का गैप आ रहा है, seven plus four plus four plus four. अगर मैंने यहां फोर लिख दिया, फोर फोर से सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, तो ये नाइनटीन आएगा नेक्स्ट। चार चार ऐड हो रहा है, ट्वेंटी थ्री आएगा नेक्स्ट, ट्वेंटी सेवन आएगा नेक्स्ट, और ऐसे चलता चला जाएगा। और ये सेट अपन ने बंद कर दिया। डन है सर, बिल्कुल डन है। आप सुनते जाना मेरी बात जी सर। अब बात ऐसी है बेटा कि हमें प्रूव करना है कि ये फंक्शन एफ एक्स जो है वो इस सेट से इस सेट पे जा रहा है, ये प्रूव करो कि ये इन्वर्टिबल है। देखो इन्वर्टिबल प्रूव करने के लिए मैंने अभी बोला वन वन और ऑन टू प्रूव करा दो, वन वन तो हाल हो जाएगा सर, वन वन तो झंडू बाम है बेटा, झंडू बाम बिल्कुल मतलब बिल्कुल छोटू छोटू सा है, तो सर वन वन प्रूव कराते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम वन वन प्रूव कराएंगे। टाइम लगता है बेटा ऑन टू में, टाइम लगता है ऑन टू में। वन वन प्रूव कराने के लिए हमें सबसे पहला काम यह करना चाहिए कि हमें दो इनपुट लेने चाहिए। तो हम लेट करते हैं कि दो इनपुट्स हमने लिए सर, कौन कौन से दो इनपुट्स, एक्स वन और एक्स टू। इनपुट एक्स होते हैं, ध्यान रखना बेटा। हमने दो इनपुट लिए, एक एक्स वन लिया और एक एक्स टू लिया, और दोनों इनपुट कहां से बिलोंग करेंगे, इनपुट बेटा डोमेन से आते हैं। डोमेन मतलब पहला सेट, पहला सेट बेटा ये है और दूसरा सेट ये है, ये इनपुट का है, ये आउटपुट का है, तो यहां से आएंगे मतलब नेचुरल नंबर, मतलब ये नेचुरल नंबर को बिलोंग करेंगे, ठीक है। और फिर हम क्या करते हैं सर, वन वन में हम इन दोनों से बनने वाली इमेजेस यानी आउटपुट को इक्वल मान लेते हैं। हम लेट करते हैं एक्स वन की इमेज होती है एफ एक्स वन, एक्स टू की इमेज होती है एफ एक्स टू, और इन दोनों को हम लेट करते हैं कि भैया ये इक्वल है। अब इनको सॉल्व करके अगर एक्स वन और एक्स टू इक्वल आ गए तो ये वन वन हो जाएगा। सॉल्व करते हैं सर, चलो सॉल्व करते हैं। डन सर, बिल्कुल डन। कैसे सॉल्व करेंगे अब देखना, अपना फंक्शन है f x is equal to four x plus three, f x. अगर इस एक्स की जगह मैंने एक्स वन डाल दिया तो मुझे यहां भी एक्स वन लिखना पड़ेगा। तो एफ एक्स वन क्या आएगा बेटा, four x one plus three. F x one के नीचे लिखेंगे four x one plus three.
Equal f x two, अगर मैंने यहां x to लिख दिया तो यहां भी x2 लिखूंगा तो four x two plus three, four x two plus three. Done sir, ये सर काटा पीटी करते हैं बेटा, तो प्लस थ्री से प्लस थ्री कट गया, तो ये बचा four x one is equal to four x two. क्या बचा बेटा? Four x one is equal to four x two. अब फोर से फोर को काट दो, फोर से फोर को कट कर दो, तो क्या बचेगा बेटा? क्योंकि फोर मल्टीप्लाई में है ना दोनों साइड, तो अपने पास यहां बचेगा therefore x one is equal to x two. और बेटा जब एक्स वन और एक्स टू इक्वल आ जाए, मैंने क्या बोला था, अगर x one x two equal आ गया, जो इनपुट तुमने लिए थे वो इक्वल अगर आ गए, तो ये फंक्शन क्या हो जाएगा? One one, f is one one, f is one one. One one बहुत छोटा होता है, प्रूव करना इजीली हो जाता है। तो ये फर्स्ट पार्ट अपन ने कर दिया सर, वन वन प्रूव हो गया कि एफ जो फंक्शन हमें एफ एक्स दिया या एफ है वो वन वन है। नेक्स्ट पार्ट हमें ऑन टू करना है, ऑन टू में लगेगा समय, ऑन टू में लगेगा समय, ठीक है, डन सर, इसको इरेज कर रहा हूं मैं। अब ऑन टू करते हैं सर अपन, ठीक है, let us move on to on to system. इसको मैं इरेज करना चाहता हूं, ठीक है, I am erasing this, ठीक है सर, इसको इरेज कर दिया और इसको थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा यार, है ना, ताकि स्पेस बन जाए। तो इसको भी इरेज कर दो यार, इसको भी इरेज करो, इसको भी इरेज करो, हटाओ, ठीक है। इसको उठा के यहां फेंक दो, थ्रो it, ठीक है। शुरू करते हैं अपन ऑन टू। सर जी ऑन टू कैसे प्रूव करेंगे? देखो ध्यान से सुनना, यस सर, जो भी गौर से सुनना बेटा, जो भी हमारे पास y, चलो ऑन टू का मतलब समझ लेते हैं पहले। दो सेट है, <clears throat> दो सेट है, ठीक है सर, दो सेट है, ठीक है, वी हैव टू सेट। एक का नाम है बेटा नेचुरल नंबर, दूसरा का नाम है y। तो ये हो गया नेचुरल नंबर का सेट, ये हो गया y सेट, ठीक है सर, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है, डन। सुनते जाना। अब नेचुरल नंबर में सर हमारे पास वन भी है, टू भी है, थ्री भी है, फोर फाइव गोज ऑन सारे हैं, ठीक है दोस्त। वाई सेट में हमारे पास क्या है? हमारे पास वाई सेट में सिर्फ सेवन, इलेवन, फिफ्टीन, नाइनटीन, चार चार का गैप है, हमें पता चल गया। फोर फोर का गैप आ रहा है, यानी सेवन है, फिर फोर यानी इलेवन है, फिर फोर यानी फिफ्टीन है, फिर फोर यानी नाइनटीन है, फिर फोर डॉट डॉट डॉट, सर ये चलता चला जाएगा, मतलब ये भी इनफाइनाइट है, अनगिनत है सर, ठीक है। अब ऑन टू फंक्शन कहता है कि हर y के लिए, स्मॉल y, छोटा y की बात कर रहा हूं, ये दूसरे सेट में जो भी छोटे छोटे y हैं, ये सब छोटे छोटे y हैं, स्मॉल y लिख लेते हैं अपन, ठीक है, आउटपुट।
और इस फर्स्ट सेट में जो होते हैं इनको हम इनपुट बोलते हैं, जिसको x बोला जाता है, ठीक है। सेकंड सेट में जितने भी छोटे y हैं सेवन इलेवन, इन सबका कनेक्शन यहां जरूर होगा, ये बोलता है ऑन टू, है ना। ऑन टू कहता है कि भैया इन सब का कनेक्शन यहां जरूर होगा। ऑन टू को कैसे प्रूव करते हैं? सबसे पहले हमें फंक्शन लिखना पड़ता है और फंक्शन को जो एफ एक्स है उसको y लिखना पड़ता है। तो f x is equal to y, function हमारा है f x is equal to four x plus three. इसको बेटा अपन को अब क्या लिखना है, इसकी जगह y लिख देंगे। तो सर ये क्या हो जाएगा, y is equal to four x plus three. बात डन है सर, बिल्कुल डन है। अब यहां x के इक्वल बनाओ, y इधर आए, माइनस थ्री इधर आ जाएगा, है ना, is equal to four x, four यहां आएगा डिवाइड करेगा तो x is equal to y minus three upon four. तो ये अपना x के रिस्पेक्ट में एक एक्सप्रेशन आ गया। डन सर। अब ऑन टू पता क्या कहता है, ऑन टू कहता है भाई y के अंदर कौन कौन है, y के अंदर क्या क्या है। तो अपन ने लिख दिया यार y एक्चुअली जो छोटा y है, छोटा y ये किसको बिलोंग कर रहा है, ये कैपिटल Y को बिलोंग कर रहा है। कैपिटल Y क्या है, ये है कैपिटल Y, है ना। कैपिटल Y यानी कि साइड ये हम पता लगा चुके हैं क्या है सर, ठीक है। तो हमने कह दिया भाई कैपिटल Y को बिलोंग कर रहा है, ठीक है भाई। अब मतलब x क्या हो सकता, ये y क्या हो सकता है, इसका मतलब therefore we can say that, so we can say that y क्या हो सकता है, y could be seven, ठीक है sir, y could be eleven, y could be fifteen, y could be nineteen and so on. तो y इन्हीं में से कुछ हो सकता है। अब हमारा ऑन टू कहता है कि भैया जो सेवन है ना उसका यहां कनेक्शन जरूर है, जो इलेवन है ना उसका यहां कनेक्शन जरूर है, जो फिफ्टीन है ना उसके लिए यहां प्री इमेज या कनेक्शन जरूर है। ये कहता है मतलब सेकंड सेट में हर एलिमेंट का फर्स्ट सेट में एक कनेक्शन, एक प्री इमेज जरूर होगा। चलिए सर पता कर लेते हैं जल्दी से। तो क्या करेंगे, चलो तो y की जगह पर अगर हम सेवन रखें तो देखो x क्या आएगा, है ना, x क्या आएगा, तो x is equal to seven minus three upon four, four upon four यानी कि x आ गया बेटा वन, x वन आ गया मतलब सेवन का कनेक्शन वन से होगा, सेवन का कनेक्शन वन से होगा, y सेवन तो x वन, x वन, ठीक है। अगर मैं यहां, अगर मैं यहां y की जगह अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, इलेवन है, इलेवन ले लूं तो x क्या आएगा, चलो x देखते हैं सर, इलेवन माइनस थ्री हो जाएगा, इलेवन माइनस थ्री हो जाएगा eight, eight upon two, eleven minus three upon four, तो सर ये एट अपॉन फोर टू आ गया सर, ये टू आ गया, तो मतलब इसका कनेक्शन टू से है, है ना, इसका कनेक्शन टू से है, तो सर टू से ज्वाइन कर दो। ये सॉल्व करके दिखाना बेटा आप पूरा जितना भी लिख रहा हूं ना इतना सॉल्व करके दिखाना। ऐसे ही बेटा फिफ्टीन का कनेक्शन यहां y में फिफ्टीन का कनेक्शन थ्री से होगा, नाइनटीन का कनेक्शन फाइव से होगा, है ना। इधर एक बैठा होगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी थ्री, उसका कनेक्शन फाइव से होगा, है ना। लिख देता हूं मैं ट्वेंटी थ्री लिख ही देता हूं।
23 और डॉट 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 लिखना मत भूलना, क्योंकि डॉट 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 का मतलब है बहुत सारे, इनफाइनाइट है। 23 का कनेक्शन 5 से होगा, यानी इधर अपन लिखेंगे therefore for all y, for all y, for all y का मतलब है जितने भी छोटे y हैं, मतलब कैपिटल Y में जितने भी एलिमेंट्स हैं, for all y that belongs to capital Y we have x that belongs to N, we have x that belongs to first set N, therefore this is onto, therefore f is an onto function, f एक onto function है। और बच्चा अगर f एक onto function है, f एक वन वन फंक्शन है, वन वन ऑन टू अपन दिखाई चुके हैं, वन वन भी हो गया, ऑन टू भी हो गया, जल्दी से यहां टिक कर दो, ऑन टू भी है, तो अपन क्या लिख सकते हैं, अपन लिख सकते हैं therefore f is one one onto. F क्या है, one one onto, f one one onto है। और बेटा वन वन ऑन टू का मतलब क्या है, बाइजेक्टिव। इसका क्या मतलब है सर, इसका मतलब है f is bijective, मतलब f बाइजेक्टिव फंक्शन है। बाइजेक्टिव का मतलब क्या हो गया, अगर f बाइजेक्टिव फंक्शन है तो फिर वो इन्वर्टिबल भी होगा, है ना। लास्ट में अपन कह सकते हैं therefore f is an invertible function. Invertible function मतलब f का f इनवर्स निकाला जा सकता है। इतना काम खत्म हो गया, बड़ा क्वेश्चन है, चार मार्क्स का क्वेश्चन आएगा ये सीधा, ठीक है। आगे चलते हैं सर, और आगे इसके क्वेश्चन के इन्होंने कहा है फाइंड इट्स इनवर्स, अब इसका इनवर्स भी निकालो, ठीक है। तो इसका इनवर्स भी निकालना पड़ेगा बेटा, इनवर्स, चलो इनवर्स निकालते हैं। इरेज कर रहा हूं मैं सब, जी सर पूरा इरेज कर दिया। अब इनवर्स निकालते हैं। <clears throat> अपन ने एफ एक्स जो अपन को दिया गया है फोर एक्स प्लस थ्री है, ठीक है सर। इनवर्स निकालने के लिए क्या करेंगे, सिंपल है सर, पहला स्टेप होता है इसको y के इक्वल लिखो, तो y is equal to four x plus three, ठीक है सर। दूसरा स्टेप होता है sir x is equal to बना दो इसको, तो y माइनस थ्री आएगा is equal to four x, four इधर डिवाइड करने आएगा तो y minus three by four is equal to x, पलट के लिख दो x is equal to y minus three upon four, y minus three upon four. X और y को चेंज कर दो बेटा, x और y को चेंज कर दो, x की जगह y, y की जगह x, बस खत्म, आंसर आ गया। Y is equal to we have x minus three by four, ये आंसर आ गया। ये जो y है ना इसको हम लिखेंगे f इनवर्स x, और ये आंसर आया x minus three by four. So this is it, go and check it out. ये अपन ने इनवर्स निकाल दिया, खत्म हो गया बेटा question, question is dead now, ठीक है, डन है, बिल्कुल डन है। इसको इरेज करते हैं, चलते हैं नाइनटीन्थ क्वेश्चन की तरफ। दिस इज नाइनटीन्थ, जल्दी से पढ़ लो बेटा, ठीक है, रीड इट असाइड जल्दी से।
चलो बेटा ये वाला देखते हैं, nineteenth question, show that the relation R on. देखो ये जो दिया ना, ये इन्होंने डिजाइनदार बना के देने की कोशिश की है, ये ये ऐसा आर बनाने की कोशिश करी है, बोल्ड है ना, तो टेंशन नहीं लेना। Show that the relation R on R, समझो ये अपना जो आर दिया, ये अपना देखो ये दिया रिलेशन आर और ये दिया बढ़िया सा डिजाइनदार आर, तो इसका मतलब ये वाला है रियल नंबर का आर। ध्यान रखना, मैं फिर बता दे रहा हूं, नॉर्मल आर अगर अपन बनाएंगे, नॉर्मल आर, तो ये होता है बेटा रिलेशन। ये अपन रिलेशन को शो करने के लिए आर बनाते हैं, नॉर्मल आर बिल्कुल। और थोड़ा सा अगर अपन ने डिजाइन बना दिया, ये थोड़ा सा देख रहे हो ना, ये ये थोड़ा सा अगर अपन ने बना दिया तो इसको बोलते हैं रियल नंबर का set, set of real numbers, real numbers का सेट। ठीक है, डन सर। तो इतनी बात क्लियर रखना। आगे चलते हैं sir ji, show that the relation R on R, relation जो है ना वो आर ऑन आर है, मतलब रियल नंबर्स पे है। इसको थोड़ा सा अच्छा कर दूं, ठीक है, ये और ये, अब ठीक है, ठीक है। तो रियल नंबर पर है जो रिलेशन आर है, it is going, R is going from real number के सेट से रियल नंबर का सेट। ठीक है सर, डिफाइंड एज, ठीक है, डेफिनेशन भी दे रखी है बेटा, R is equal to, relation is equal to bracket A comma B bracket close such that A is smaller than or equal to B, such that A is smaller than or equal to B। ठीक है, इजीली हो जाएगा यार, कोई दिक्कत नहीं है। Is reflexive, transitive but not symmetric. अच्छा इजी है, हमें प्रूव करना है कि ये जो रिलेशन है ना ये सिमेट्रिक, ये रिफ्लेक्सिव है, ट्रांजिटिव है, पर सिमेट्रिक नहीं है। ठीक है, इजीली कर देंगे। देखो सुनते जाओ, यहां पहले अपन बढ़िया सी पूरी वो बना लेते हैं, वन टू थ्री। ठीक है, ये बना लेते हैं रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव। ठीक है, डन सर। अपन को प्रूव करना है दोस्त कि रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक नहीं है, ट्रांजिटिव है, ये प्रूव करना है हमें। डन, यस सर। चलो शुरू करते हैं। रिलेशन रियल नंबर से रियल नंबर है, ठीक है सर। अभी इस पे ध्यान देने की जरूरत नहीं है, वैसे यहां काम हो जाएगा क्योंकि रियल टू रियल है ना, तो अपन कोई भी नंबर का एग्जाम्पल ले सकते हैं। अब बात करते हैं रिफ्लेक्सिव की। सबसे पहले बात करते हैं रिफ्लेक्सिव की, लेकिन रिफ्लेक्सिव की बात करने से पहले यह समझ लेते हैं थोड़ा सा, समझना बात को। ए स्मॉलर देन और इक्वल टू बी, आपको पता है ना इसमें दो चीजें चिल्ला चिल्ला कर ये बोल रहा है, दो चीजें क्या, या तो ए बी से छोटा हो या फिर ए और बी बराबर हो, या फिर A is equal to B. दो चीजों में से कुछ भी अगर आ गया तो अपन कह देंगे हाँ भैया फॉलो हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल मैं कह दूं बेटा two comma one, A comma B में मैंने कहा कि टू कॉमा वन ले लो। अब टू कॉमा वन ना ही इसको फॉलो कर रहा, क्यों नहीं कर रहा देखो बताता हूं।
ये ए ये बी, टू और वन, क्या टू वन से छोटा है? नहीं है सर, ये तो गलत है। टू और वन, क्या टू और वन इक्वल है? नहीं सर, ये भी गलत है। तो इन दोनों में से कोई एक फॉलो हो जाए, समझ जाएंगे कि हाँ वो हमारा रिलेशन में आएगा। क्लियर है? यस सर क्लियर है। बात समझते जाना। तो अपन कुछ टर्म्स रिलेशन में लिखते हैं, कुछ टर्म्स थोड़े से लिखते हैं, अपन अपने मतलब की चीजें लिखेंगे, ठीक है। अपने मतलब की चीजें मतलब समझते जाना, देखो ध्यान से सुनना। मैं लिख रहा हूं वन कॉमा वन, क्या मैं वन कॉमा वन लिख सकता हूं? मैं कह रहा हूं कि यार वन कॉमा वन तो आएगा इस रिलेशन में, क्यों बताता हूं। मैं कह रहा हूं टू कॉमा टू इस रिलेशन में आएगा, मैं कह रहा हूं थ्री कॉमा थ्री इस रिलेशन में हंड्रेड परसेंट आएगा, श्योर हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अब मैंने यहां डॉट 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 लगा दिया कि काफी चीजें आएंगी, same comma same, same comma same, same comma same आएंगी बेटा, हंड्रेड परसेंट आएंगी, ठीक है। फिर मैंने लिखा बेटा थ्री कॉमा फोर, ये भी रिलेशन में आएगा, सारी चीजें डिस्कस करूंगा अभी आपसे। फाइव कॉमा नाइन ये भी रिलेशन में आएगा, माइनस थ्री कॉमा टू ये भी रिलेशन में आएगा, और मैंने लिख दिया डॉट डॉट डॉट, ठीक है। और मैंने इसको बंद कर दिया। बहुत सारी, क्योंकि इस रिलेशन में दो चार पांच दस नहीं, बहुत सारे ऑर्डर्ड पेयर्स आएंगे, ठीक है। ऑल्दो ये करने की भी जरूरत नहीं है, अभी मैं आपको बताऊंगा, इसकी भी जरूरत नहीं है, ठीक है, ध्यान से सुनना। अब बात करते हैं सबसे पहले रिफ्लेक्सिव रिलेशन की। रिफ्लेक्सिव रिलेशन कि ये रिफ्लेक्सिव रिलेशन क्यों नहीं है, सॉरी क्यों है, रिफ्लेक्सिव रिलेशन है। देखो reflexive relation yes it is, क्यों है ये अपन को प्रूव करना है। सुनते जाना, सुनते जाना बेटा। नंबर वन, बात नंबर एक, Reflexive relation basically talks about set. सबसे पहले सेट की डिमांड करता है। रिफ्लेक्सिव रिलेशन ने कहा भैया किस सेट के ऊपर रिलेशन बना है ये, तो अपन ने बोल दिया ये सेट आर के ऊपर बना, are to are, ठीक है, रियल नंबर्स। तो रिफ्लेक्सिव ने पता क्या कहा, रिफ्लेक्सिव ने कहा कि भैया जिस सेट के लिए तुम लोगों ने ये रिलेशन बनाया है, जिस या जिस सेट से जिस सेट पर A to A, B to B, R to R, जिस सेट उसके अंदर जो भी चीजें हैं उनका डबलेट आना चाहिए, उनका डबलेट आना चाहिए। मतलब, मतलब रिफ्लेक्सिव रिलेशन कह रहा है, रिफ्लेक्सिव रिलेशन कह रहा है कि भैया मुझे ए कॉमा ए रिलेशन में बिलोंग कराना है, A comma A must belong to relation R. अब ये ए कॉमा ए क्या है सर, गौर से सुनना बेटा, ए कॉमा ए क्या है, ये ए कहां से आएगा? अरे भैया ये ए जो है ये फर्स्ट वाले सेट से आएगा, है ना, A comma A belongs to R. मैं क्या बोल रहा हूं, रिफ्लेक्सिव रिलेशन पहले तो चेक करता है कि किस सेट का क्रॉस प्रोडक्ट हुआ होगा।
Are to are है तो आर क्रॉस आर हुआ होगा। बस अब वो कहेगा कि भाई आर में बताओ क्या क्या है, तो आर में तो रिलेशन, are में आर, कैपिटल आर का मतलब है रियल नंबर का सेट। सर आर के अंदर तो वन भी है, टू भी है, थ्री भी है, minus one, minus two, minus three, minus four, zero, five point two, सारे टाइप के रियल नंबर्स हैं। तो ये कहेगा कि मुझे हर टाइप के रियल नंबर का डबलेट इस रिलेशन में चाहिए। A comma A where for all A that belongs to R, यानी रियल नंबर का सेट। और बेटा ये पॉसिबल भी है, क्यों पॉसिबल है सुनो। रिफ्लेक्सिव रिलेशन कह रहा है कि भाई तुम मुझे ये बताओ इस सेट के अंदर कौन है, इस सेट के अंदर वन है क्या, रियल नंबर का सेट है, वन होगा तो वन कॉमा वन आना चाहिए। टू है क्या, टू कॉमा टू आना चाहिए। थ्री है क्या, थ्री कॉमा थ्री आना चाहिए। माइनस टू है क्या, minus two comma minus two आना चाहिए। जीरो है क्या, जीरो कॉमा जीरो आना चाहिए। फाइव है क्या, फाइव कॉमा फाइव आना चाहिए। सेम कॉमा सेम सारे आ जाएंगे। क्यों आ जाएंगे मैं बताता हूं। सेम कॉमा सेम क्यों आएंगे सुनो। अगर मैंने लिखा same comma same A comma A, तो मुझे इस वाले में से या तो इसको या इसको फॉलो कराना पड़ेगा। डन है सर, बिल्कुल डन है। First should be smaller than second, या तो ये वाली कंडीशन फुलफिल हो, इसको कहेंगे first should be smaller than second, या फिर first should be equal to second, first should be equal to second, या फिर ये वाली फुलफिल हो। बेटा ये यहां तो सेट नहीं हो रही पर ये यहां सेट हो रही है। ये कंडीशन सेम कॉमा सेम बेटा गोज विद दिस। ये क्या है ए इक्वल, दूसरा क्या है बेटा B, A, A comma A बिल्कुल सही है, सेम कॉमा सेम है। अगर मैं कहूं फाइव कॉमा फाइव तो फाइव कॉमा फाइव है तो बेटा फाइव is smaller than five, चलो इसको तो फॉलो नहीं कर रहा पर इसको तो फॉलो कर रहा, फाइव is equal to five है ना, इक्वल सेम कॉमा सेम। इसमें दो relations हैं बेटा, दो relations हैं, एक ये और एक ये, तो equal comma equal same comma same बेटा इस वाले पार्ट को फॉलो कर रहा है, इसको नहीं कर रहा है, तो इसको नहीं कर रहा, छोड़ो इसको तो कर रहा है ना, हाँ सर इसको कर रहा। तो हमारे सारे के सारे इस पूरे रिलेशन में सारे रियल नंबर्स के डबलेट मौजूद होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि सारे रियल नंबर के डबलेट्स मतलब one comma one, minus two comma two, minus two comma minus two, five comma five, root two comma root two, root three comma root three, five upon two comma five upon two, same comma same, same comma same, same comma same, इस वाले कंडीशन को फॉलो कर रहा है। A is smaller than equal to B, है ना, स्मॉलर देन भले ही ना हो, इक्वल टू बी तो है, A is equal to B तो है। ये दो चीजें चीख चीख कर कह रहा कि भाई साहब ए या तो बी से छोटा हो या फिर ए बी के बराबर हो, तो बराबर वाला तो है ना, same comma same, A comma A comma B, A comma B, A comma B, तो ये तो आ रहा है सर, इसीलिए हम कह सकते हैं यस रिफ्लेक्सिव है। क्यों है? बिकॉज हम कहेंगे A comma A follows, follows A is smaller than equal to B, इसको फॉलो कर रहा है वो, खत्म। क्लियर है? हाँ सर, तो ये रिफ्लेक्सिव होगा। अपन ने कह दिया therefore R is reflexive, R reflexive है। अब चलते हैं सिमेट्रिक पे, ठीक है। Let us move on to symmetric. इसको मैं इरेज कर रहा हूं, यस सर, इसको मैंने इरेज कर दिया, डन, यस सर डन। इसको ऊपर कर दें थोड़ा सा। <clears throat> बेटा सिमेट्रिक नहीं होगा ये, क्यों नहीं होगा बताता हूं, सुनते जाना। यस सर, देखो <clears throat> सेकंड सिमेट्रिक क्यों नहीं होगा सर सिमेट्रिक रिलेशन, उसका रीजन बताता हूं तुमको। सोचना, सोच समझ के बात करना, ठीक है, थोड़ा सोचना, एग्जाम्पल लेना पड़ेगा, ठीक है। Take an example, take an example, ठीक है, ठीक है। सुनना, थ्री कॉमा फोर क्या इस रिलेशन का सच में पार्ट है? होगा, क्यों होगा बताता हूं। थ्री कॉमा फोर इसलिए होगा क्योंकि ये ए है फर्स्ट एलिमेंट, ये बी है सेकंड एलिमेंट। ये या तो इसको फॉलो करें या इसको फॉलो करें, या तो इसको या इसको, है ना। हाँ सर, ये पार्ट इसको फॉलो कर रहा है, थ्री फर्स्ट सेकंड क्या है, सेकंड है sir four, three is smaller than four, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, three is smaller than four follow कर रहा है ना इसको। हाँ, तो हम कह सकते हैं थ्री कॉमा फोर हमारा रिलेशन का हिस्सा है सर, हमारे रिलेशन का हिस्सा है सर, है ना। अपन ने ले लिया three comma four is a part of our relation, क्यों? बिलोंग्स टू रिलेशन, क्यों? Because, because three is smaller than four, है ना, because three is smaller than four follows, three is smaller than four follows A is smaller than और इक्वल टू बी, इसने फॉलो कर दिया। अब सिमेट्रिक कहता है अगर थ्री कॉमा फोर हमारा रिलेशन में है तो इसका उल्टा भी रिलेशन में होना चाहिए। अरे यार एक बात बताओ, अब थ्री कॉमा फोर हो गया, ठीक है सर, पर यार फोर कॉमा थ्री थोड़ी ना होगा, फोर कॉमा थ्री रिलेशन में बिलोंग नहीं करेगा। जो भी रिलेशन के अंदर ऑर्डर्ड पेयर आ रहा है, सिमेट्रिक रिलेशन कहता कि उसका उल्टा भी उस रिलेशन में होना चाहिए, तब मैं खुद को सिमेट्रिक रिलेशन बोलूंगा, समझ रहे हो। पर फोर कॉमा थ्री का उल्टा फोर, थ्री कॉमा फोर का उल्टा फोर कॉमा थ्री हो ही नहीं सकता, फाइव कॉमा नाइन का उल्टा नाइन कॉमा फाइव हो ही नहीं सकता। इसमें क्यों नहीं होगा बताता हूं, सुनो सर, ये है फोर कॉमा थ्री, ठीक है, चेक करो फोर कॉमा थ्री है कि नहीं है, फोर कॉमा थ्री सर, ये है फर्स्ट एलिमेंट और ये है सेकंड एलिमेंट, ठीक है। तो first element four smaller than three, क्या ये इस कंडीशन के हिसाब से ये सही है क्या? बिल्कुल नहीं है। फोर फर्स्ट एलिमेंट फोर्थ है, सेकंड थ्री है, क्या ये फोर छोटा है थ्री से? बिल्कुल नहीं है sir. Four is equal to three, first element four, second element three, क्या ये इक्वल है? बिल्कुल नहीं है सर। तो यार ये फोर कॉमा थ्री जो ऑर्डर्ड पेयर है वो ना ही इस रिलेशन को फॉलो कर रहा ना ही इसको, दोनों में से किसी भी रिलेशन को फॉलो नहीं कर रहा, तो फोर कॉमा थ्री को हम अपने रिलेशन में जगह दे ही नहीं सकते। और अगर थ्री कॉमा फोर होगा और फोर कॉमा थ्री अगर नहीं हुआ तो ये सिमेट्रिक नहीं है, सिमेट्रिक यही तो कहता है कि भैया अगर थ्री कॉमा फोर है तो मुझे उल्टा भी चाहिए, फोर कॉमा थ्री भी इसमें चाहिए रिलेशन में, फोर फाइव कॉमा नाइन है तो नाइन कॉमा फाइव भी चाहिए। है, आ ही नहीं रहा, आ ही नहीं रहा, तो अपन क्या बोलेंगे, अपन बोलेंगे no, therefore F is, F नहीं, R is not symmetric, therefore R is not symmetric. ठीक है, आर इज नॉट सिमेट्रिक। जल्दी से देख लो बेटा, फिर अपन आगे का देखते हैं, आगे का क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, मतलब एक और रह गया यार, अभी ट्रांजिटिव रह गया, ट्रांजिटिव है। हम्म, चलो देख लेते हैं ट्रांजिटिव कैसे आएगा सर। ये इसको इरेज कर रहा हूं बच्चा, I am erasing this. ठीक है, डन सर, इसको मैंने कर दिया यहां से यहां तक इरेज। अब ट्रांजिटिव की बात कर लेते हैं सर। ठीक है, third is transitive, done. Transitive कि ट्रांजिटिव है, अब क्यों है ये बता लगाओ, सिंपल है, सुनते जाना। ट्रांजिटिव की डेफिनेशन, ट्रांजिटिव का प्रोसेस याद होना चाहिए तुम्हें। A comma B, B comma C, अगर A comma B, B comma C मिल गए तो सुनते जाना, यस सर, सुनते जाना ध्यान से, एग्जाम्पल लेके समझाऊंगा सर, एग्जाम्पल जरूरी है। ठीक है, अगर, अगर हमारे पास वन कॉमा थ्री, ऐसे मैंने एग्जाम्पल ले लिया, रिलेशन में है, वन कॉमा थ्री होगा रिलेशन में, क्यों होगा सर? वन कॉमा थ्री इसलिए रिलेशन में होगा क्योंकि ये ए और बी बिल्कुल सही सही कंडीशन फॉलो करा रहे हैं। A is smaller than B, A is smaller than B, है ना, दो कंडीशन है ना, A is smaller than B और A is equal to B, दोनों में से कोई एक हो जाए तो काम हो जाएगा। तो one is smaller than three, A is smaller than B, ठीक है सर, तो ये तो हमारे रिलेशन में बिलोंग करेगा। अब ए कॉमा बी, क्योंकि ट्रांजिटिव कहता है भाई साहब ए कॉमा बी अगर हमारे रिलेशन में है, एक्स को एक्स वाई जेड में लेता हूं, ए कॉमा बी नहीं, X Y Z, X comma Y अगर हमारे रिलेशन में है और Y comma Z, Y comma Z भी हमारे रिलेशन में है, तो सर हम क्या देखते हैं, हम देखते हैं कि इसका आखिरी और इसका शुरुआत सेम है, तो इनको काट दो, छोड़ दो, एक्स कॉमा जेड भी हमारे रिलेशन में होना चाहिए, should belong to relation R. और ऐसा होगा यहां, देखो क्यों सर, वन कॉमा थ्री देख लिया अपन ने, ठीक है, वन कॉमा थ्री, ये थ्री पे एंड हुआ ना, सोचो कुछ थ्री से शुरू हो रहा हो और इस रिलेशन में आ रहा हो। थ्री कॉमा फोर देख लो, थ्री कॉमा फोर, क्या थ्री कॉमा फोर भी इस रिलेशन में आ सकता है? रियल रियल नंबर से, हाँ आ सकता है, क्यों आ सकता है? ए कॉमा बी, इसको छोड़ दो अभी, भूल जाओ, बस तुमने क्या ये कोशिश करी कि इसके लास्ट में थ्री है ना, इसके लास्ट में, तो मैं एक ऐसा ऑर्डर्ड पेयर ढूंढूं जिसके थ्री में शुरुआत में थ्री हो। तो थ्री कॉमा फोर देखो, ये ए स्मॉलर देन बी को फॉलो कर रहा है, three is smaller than four, A is smaller than B, first element छोटे होगा सेकंड से, तो सर ये भी हमारे रिलेशन में आएगा, ठीक है। अब इन दोनों कंडीशन को मद्देनजर रखते हुए हमने देखा कि यार जो फॉर्मेट है, जो तरीका है, जो मेथड है, वो ये कहता है कि x comma y, y comma z, अगर दोनों मैच कर गया, इसका आखिरी और इसका पहला एलिमेंट मैच कर गया तो वन कॉमा फोर होना चाहिए, वन कॉमा फोर बिलोंग करना चाहिए हमारे रिलेशन से, है ना। और वन कॉमा फोर हमारे रिलेशन में बिलोंग कर भी रहा है, जरा चेक करते हैं, ठीक है, चलो चेक करते हैं। ये ए हो गया, ये बी हो गया। सर वन और फोर में क्या इन दोनों में से कोई रिलेशन हो रहा है? हाँ सर ये वाला फॉलो कर रहा है वन कॉमा फोर, देखो ए स्मॉलर देन बी, तो यार A is smaller than B ये तो फॉलो कर रहा है, तो ये भी हमारे रिलेशन में होगा। ऐसे तुम कई एग्जाम्पल्स उठा लो, एक और एग्जाम्पल देता हूं तुमको, देखो मान के चलो बच्चों टू, मान के चलो बच्चों माइनस फोर कॉमा फाइव, क्या ये हमारे रिलेशन में आएगा? बिल्कुल आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि माइनस फोर फाइव से छोटा है, A is smaller than B, A is smaller than B, follow कर दिया इसको, यस सर, क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है सर, डन है। ऐसे ही बच्चों मैं कह दूं five comma ten, five comma ten ये भी हमारे रिलेशन में आएगा। क्यों आएगा sir? A is smaller than B, five is smaller than ten, A is smaller than B, ये फुलफिल हो गया। तो इसको मद्देनजर रखते हुए अगर मैं फाइव और फाइव को काट दूं, सेम सेम, इसका आखिरी का एलिमेंट सेम है, इसका पहला एलिमेंट दोनों मैच करके काट दिया, तो इसके हिसाब से माइनस फोर कॉमा टेन भी हमारे रिलेशन को बिलोंग करना चाहिए और करेगा। क्यों करेगा? A comma B, A is smaller than B, बेटा ये ए है, ये बी है, ये छोटा है बी से, तो A is smaller than B, ये तो फॉलो कर रहा है ए स्मॉलर देन बी, तो इसका मतलब हमारा ये ट्रांजिटिव होगा, दिस इज ट्रांजिटिव, ठीक है। तो अपन लास्ट में क्या करेंगे, therefore yes R is transitive, done sir, बिल्कुल डन। लो भैया ट्रांजिटिव भी हो गया। लास्ट क्वेश्चन, बड़े बड़े क्वेश्चन है बेटा इसके। लास्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलेंगे, लेकिन ट्वेंटी पे चलने से पहले एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लो। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। सर इसको क्लियर करो, ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जल्दी पढ़ेंगे, इसमें भी दस मिनट तो लगेंगे एटलीस्ट, तो समझते हैं इसको। Prove that the function f N to N, sir इसका क्या मतलब हुआ, एक फंक्शन एफ है, ठीक है सर, और ये जा रहा है नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर तक, है ना, मतलब इसके इनपुट्स जो है, इनपुट्स एक्स की वैल्यूज जो है सर वो नेचुरल नंबर्स होंगी, और जो आउटपुट जो वाई की वैल्यूज है वो भी नेचुरल नंबर होंगी। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है सर, डन, ओके। और defined by f x is defined by, बेटा अपन को एफ एक्स की डेफिनेशन भी दी है, क्या डिफाइन है? X square plus x plus one, x square plus x plus one, clear है? बिल्कुल क्लियर है सर, है ना, x square plus x plus one, ठीक है सर, डन है। Is one one but not onto, prove करो कि ये वन वन है पर ऑन टू नहीं है, वन वन है पर ऑन टू नहीं है। मैं एक बात बता दूं तुम्हें, देखो दोनों सेट बनाते हैं अपन, ठीक है, दोनों सेट बनाते हैं, डन सर। यहां नेचुरल और यहां नेचुरल, ठीक है, दोनों नेचुरल नेचुरल नंबर है। सर नंबर्स भी लिखो, one two three four dot dot dot, ठीक है, डॉट डॉट डॉट। यहां लिखते हैं one two three four dot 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 dot, ठीक है, डन सर। अब सुनते हैं ना मेरी बात, पहले वन वन सॉल्व करा देते हैं यार, है ना बच्चा, पहले वन वन सॉल्व करा देते हैं। चलो वन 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 तो जल्दी हो जाता है, ठीक है, वन वन। अब वन वन सॉल्व कराने का जो तरीका है वो ध्यान से सुनना, ठीक है, गड़बड़ करोगे तुम, मुझे पता है, वन वन यहां तुम वन वन गड़बड़ करोगे। कैसे सर? वन वन जो तरीका है क्या होता है, हर बार बच्चे वही तरीका फॉलो कर देते हैं। कौन सा सर? अपन लेते हैं दो इनपुट, कोई दो इनपुट ले लेते हैं एक्स वन और एक्स टू, ठीक है, अपन ले लेते हैं let two inputs x one and x two, दो इनपुट्स ले लिए। अब ये इनपुट कहां से आएंगे सर? ये इधर से इनपुट आते हैं, इधर से आउटपुट, यानी कि x यहां से आएगा, x जितने भी x one x two x three natural number. तो हमने कहा यार एक नेचुरल नंबर अपन ने लेट कर लिया, दूसरा नेचुरल अपन ने लेट कर लिया, दो नेचुरल नंबर ले लिए, डन सर। अब अपन ने क्या करा कि नेचुरल नंबर लेने के बाद हमने नेचुरल नंबर, जैसे मान के चलो x1 अगर मैंने यहां पुट करा तो इसकी इमेज क्या होगी, इसका आउटपुट क्या होगा x1 का। अब x1 का आउटपुट होगा fx1, let fx1। x1 अगर तुमने यहां पुट कर दिया तो fx1 बन जाएगा और fx2 बन जाएगा x2 का आउटपुट, तो fx2 हो गया। हमने लेट कर लिया कि x1 का आउटपुट fx1, x2 का आउटपुट fx2, दोनों इक्वल है, हमने लेट कर लिया, ठीक है। अब लेट करके सॉल्व करके अगर x1 और x2 भी इक्वल आ गए तो भैया जीत जाएंगे अपन, ये वन वन हो जाएगा। पर देखो जरा यहां कुछ गोलमाल है, यहां सुनते जाना, <clears throat> डन सर, सुनते जाना बस। F x one, जैसे तुमने यहां x1 रखा, यहां भी x1, यहां भी x1, तो x1 square plus x one plus one, तो ये आ जाएगा बेटा x1 का square plus x one plus one. Clear है? हाँ सर क्लियर है। यहां क्या होगा सर, यहां क्या होगा? अब एफ एक्स टू रखो, यहां एक्स टू रखो बेटा, यहां एक्स टू रखोगे तो ये भी टू हो जाएगा, ये भी टू हो जाएगा। एफ एक्स टू क्या आएगा? एफ एक्स टू आएगा बेटा एक्स टू का square plus x two plus one.
डन है क्या? बिल्कुल डन है सर, कोई समस्या? नो समस्या सर। ध्यान से सुनना जी सर, बिल्कुल ध्यान से सुनना। डन। अब बात बहुत गौर से सुनना, यहां तुम प्लस वन से प्लस वन काट दो, कट हो गया सर। यार यहां कैसे सॉल्व होगा? आप एक्स वन का स्क्वायर प्लस एक्स वन, ठीक है sir, is equal to x two का square plus x two. Done sir. मुझे चाहिए x one is equal to x two, मुझे ये चाहिए, पर कैसे आएगा यार ये ये तो आ ही नहीं रहा सर, कैसे सॉल्व करेंगे? ध्यान से सुन, अगर मैं तुमसे कहूं कि यहां x1 का तुम कॉमन ले लो तो यहां आएगा x1 plus one, यहां x2 common ले लो तो यहां आएगा x2 plus one. अभी भी सर सॉल्व नहीं हो रहा है सर, अभी भी काम खराब हो रहा है, कैसे करेंगे सर इसको सॉल्व? इतना कॉपी करो बेटा, बताता हूं कैसे सॉल्व करेंगे इसको। ठीक है सर, ये समझ में आ गया। अब क्या करें सर? सर इसके आगे तो सॉल्व ही नहीं हो रहा, x1 equal x two कैसे लाएंगे सर? तो बेटा इस स्टेप के बाद इस क्वेश्चन में थोड़ा दिमाग लगाना, ये स्टेप मत कर देना, ये स्टेप मत कर देना, नहीं तो गड़बड़ा जाओगे, दिक्कत में आ जाओगे। ठीक है, क्या करें सर? सोचो, थोड़ा सा सोचो, दिमाग लगाओ, इन सबको इधर बुला लो। ठीक है सर, तो ये हो जाएगा अपना x1 square plus x one minus x two square minus x two is equal to zero. ठीक है सर, डन। अब x1 का स्क्वायर माइनस एक्स टू का स्क्वायर ऐसे लिखो बेटा साथ में, अब plus x one minus x two इसको ऐसे लिखो इज इक्वल टू जीरो. ठीक है, इसको काय के लिए ब्रैकेट में लिख दिया यार, plus x one minus x two is equal to zero. Done है सर, बिल्कुल डन है। अब कुछ दिख रहा है यहां a square minus b square, कुछ समझ में आ रही है बात? देखो ये हो गया बेटा अपना a square minus b square, तो सर इसको क्या लिखेंगे? इसको लिख सकते हैं a यानी एक्स वन प्लस बी यानी एक्स टू और a minus b x one minus x two. इतनी बात क्लियर है, डन सर। प्लस इन दोनों से अपन एक काम करते हैं, प्लस का वन कॉमन ले लेते हैं, ऑल्दो वन लिखने की जरूरत भी नहीं है, बट स्टिल लिख लो यार तो ज्यादा अच्छा लगेगा। थोड़ा सा फैक्टराइज फैक्टराइज खेल रहा है अपन। ठीक है, इतने पार्ट को ऊपर लाता हूं मैं और देखता हूं सर क्या आता है। X one plus x two bracket close, ठीक है sir, bracket open x one minus x two bracket close, then we have plus one x one minus x two is equal to zero. अब देखना यहां पर भी दो टीम बन गई, दो टीम मतलब ये दोनों मल्टीप्लाई में है और ये दोनों, तो इनमें से बेटा अपन देख सकते हैं x one minus x two, x one minus x two पूरा कॉमन उठा लो, x one minus x two common उठा लिया, ठीक है सर।
यहां से बचेगा x1 plus x two, ठीक है, x1 plus x two, और यहां से बचेगा प्लस का one is equal to zero. Factorise हो गया, फैक्टराइज हो गया, हाँ सर हो गया। क्या करते हैं सर, पहला हम इसको या तो इक्वल टू जीरो मानते हैं या फिर इसको इक्वल टू जीरो, इसको मानो x1 minus x two is equal to zero, या फिर हम कह सकते हैं और this is equal to zero, x one plus x two plus one is equal to zero. ये वहां जाएगा तो यहां से मिला x one is equal to x two, जो हमें चाहिए था वो तो हमें मिल गया, x one is equal to x two. पर अभी ये नाटक कर रहा है, इसको भी जल्दी से ठिकाने लगाओ। ठीक है सर, इसको ठिकाने कैसे लगाएंगे बेटा? सोचो ये एक नेचुरल नंबर है, ये एक नेचुरल नंबर है, यार नेचुरल नंबर का मतलब है one two three four five six something something. यार natural number plus natural number plus one कभी जीरो हो सकता है? कभी नहीं हो सकता बेटा, कभी नहीं हो सकता। तो आप क्या लिखोगे यहां पर, यहां पर लिखोगे आप x one and x two दोनों नेचुरल नंबर हैं, therefore x1 plus x2 plus one will never be equal to zero. ये कभी जीरो के इक्वल नहीं होगा, इसको यहीं छोड़ दो, खत्म हो गया। ये कभी जीरो के इक्वल नहीं हो सकता, इसको यहीं छोड़ दो सर, है ना। नेचुरल क्या होता, वन होता कम से कम तो वन ले लो, इसको भी कम से कम वन होता, ये भी natural number one plus one plus one भाई थ्री होगा ना यार, जीरो तो कभी हो ही नहीं सकता नेचुरल नेचुरल पे। तो हमें जो कंडीशन चाहिए थी वो हमें मिल गई। अपन क्या कहेंगे, therefore f is one one. F क्या है बेटा, वन वन। जल्दी से कॉपी कर लो सो that अपन आगे चलें। और नेक्स्ट अपन को अब ये ऑन टू देखना है कि ये ऑन टू क्यों नहीं है, है ना। We have to prove this is not onto. Done sir, clear है? बिल्कुल क्लियर है सर। <clears throat> चलो आगे चलते हैं। ऑन टू तो हाल प्रूव हो जाएगा बेटा, इसको इरेज कर दूं मैं पूरा? यस सर, पूरा इरेज कर दो, डन। अरे पूरा इरेज नहीं करना यार, इसको इतना इतना हटा देते हैं, ठीक है, इतना हटा देते हैं क्योंकि ऑन टू के लिए अपन को जगह चाहिए ना। अब ऑन टू क्यों नहीं है, ऑन टू प्रूव करना है कि ये ऑन टू नहीं है सर, ठीक है। ऑन टू, मेरी बात ध्यान से सुनना, इसमें ऑन टू प्रूव आराम से हो जाएगा, ज्यादा इसमें कुछ लिखना अपना पड़ेगा नहीं, थोड़ा दिमाग लगाओगे तो आराम से निपटा दोगे इसको। देखो सुनते जाना, बहुत गौर से सुनना, ठीक है। हमें जो फंक्शन दिया f x is equal to x square plus x plus one, ठीक है, ध्यान से सुनना। हम यहां पर अगर इनपुट दे सकते हैं तो सबसे छोटा इनपुट क्या दे सकते हैं सर? हम सबसे छोटा input f x one, f x की जगह वन लिख सकते हैं, तो वन का स्क्वायर वन प्लस वन, बेटा ये क्या आएगा थ्री। तो हमें समझ में आ गया कि एफ एक्स की जो मिनिमम वैल्यू आएगी सबसे छोटी, किस कंडीशन पे, x belongs to natural number की कंडीशन पे, ध्यान रखना, वो थ्री आएगी सर, वो थ्री आएगी, ये बात तो तय है। एफ एक्स की सबसे छोटी वैल्यू x की सबसे छोटी वैल्यू पे आएगी, x की सबसे छोटी वैल्यू वन होगी क्योंकि x तो रियल नंबर है, वन से छोटा तो x तो नेचुरल नंबर है, वन से छोटा नेचुरल नंबर होता ही नहीं है, तो वन रखने पर ये थ्री आया। तो एक बात हमें समझ में आ गई सर, बहुत दिमाग से लिखना, therefore we can say that जो f square x square plus x plus one है, या तो ये इक्वल टू थ्री होगा या फिर ये थ्री से बड़ा आएगा, या तो ये थ्री के इक्वल होगा या थ्री से ये पार्ट बड़ा आएगा, तो ग्रेटर देन थ्री या फिर इक्वल टू थ्री। ये कंडीशन तुम्हें समझनी है यार, ये कंडीशन तुम्हें बहुत इंपॉर्टेंट समझनी है, बहुत ज्यादा जरूरी है ये। अब इससे एक चीज समझ में आई कि सर ये पूरा का पूरा फंक्शन थ्री ही देगा वैल्यू। अब ये थ्री है क्या, थ्री क्या है, सोचो थ्री क्या है। जब हम वैल्यूज रखते हैं x की वैल्यू जो हमें थ्री मिला, ये y होता है यार, f x is equal to y, f x is equal to y। जब भी हम किसी भी x की वैल्यू को डालते हैं जो आंसर मिलता है वो हम y बोलते हैं, उसको y बोलते हैं। तो सर ये थ्री क्या आया, y। हम समझ गए कि थ्री जो आया ये y है, समझ रहे हो ना? हाँ सर। अब जो y है वो यहां से आ रहा है सर, है ना, दूसरे स्टेप्स, दूसरे सेट से, आउटपुट वाले से, और जो x आ रहा है वो यहां से आ रहा है सर, इनपुट वाले से। इतनी बात डन है, बिल्कुल डन है sir. X is coming from first set, y is coming from second set. Y जो है, आउटपुट जो है, वैल्यू ऑफ द फंक्शन जो है वो हमें थ्री से नीचे मिल ही नहीं सकती, थ्री से ऊपर आएगी। या तो पूरा फंक्शन थ्री के बराबर आ जाएगा या थ्री से ज्यादा फोर फाइव सिक्स सेवन एट nine जो भी है आ सकता है। लेकिन अगर तुम सोचो कि y क्या टू आ सकता है, क्या मैं यहां टू लिख सकता हूं? कभी नहीं आएगा। Y क्या वन आ सकता है, क्या मैं वन लिख सकता हूं? कभी नहीं आएगा, क्योंकि इस पूरे पोर्शन की वैल्यू कम से कम थ्री आएगी, इससे कम तो आ ही नहीं सकती। अगर मैंने x की जगह नेचुरल नंबर वन लिखा तो थ्री आई वैल्यू, मतलब यहां वन और टू सेकंड में वन और टू सेकंड सेट में वन और टू खाली रह जाएंगे दोस्त, खाली रह जाएंगे। थ्री जैसे ही जो y is equal to three है वो वन को मिला देगा ये, समझ गए? समझ गए क्या? यस और नो? Yes sir. अब फोर आएगा कि नहीं आएगा? I don't know sir. Two, अगर मैंने टू रखा, टू टू फोर फाइव सिक्स सेवन, बेटा अब सीधा सेवन, टू से सीधा सेवन मिलेगा, टू से सीधा कौन मिलेगा बेटा? सेवन। यहां कहीं सेवन होगा, टू से सीधा सेवन मिल जाएगा। फोर के लिए भी इस सेट में कुछ नहीं है, वन के लिए भी इस सेट में कुछ नहीं है, टू के लिए भी इस सेट में कुछ नहीं है। समझ में आ रही है बात? Yes sir. तो अपन क्या कहेंगे, अपना तो काम होता है भाई, ऑन टू क्या होता है? ऑन टू कहता है, ऑन टू सेज कि भाई every element in second set will have a pre image in first set. Second set का हर एलिमेंट के लिए यहां पर एक प्री इमेज, यहां पर एक कनेक्शन जरूर होगा, पर वन के लिए कोई कनेक्शन नहीं है। अगर तुम सोचो, ध्यान से सुनना बेटा, अगर तुम सोचो कि मैं x square plus x plus one, इस पूरी वैल्यू के इक्वल में y की जगह, y की जगह इस पूरे की जगह मैं वन लिख दूं। चलो वन से वन कट गया, ये आया x square plus x is equal to zero. X common ले लिया, आया x plus one is equal to zero. तो x की दो वैल्यूज आई, एक तो आई x is equal to zero और एक value I x is equal to minus one. Zero और माइनस वन बेटा ये दोनों ही फर्स्ट सेट में है ही नहीं, तो one, y is equal to one के लिए कोई भी यहां प्री इमेज नहीं है दोस्त, y is equal to two के लिए भी कोई भी प्री इमेज नहीं है। तो अपन क्या कहेंगे, अपन कहेंगे बेटा ध्यान से सुनिए, अपन कहेंगे फॉर, क्योंकि y में तो वन भी है, y में तो वन भी है, नेचुरल नंबर का सेट है, for y equal to one two we do not have, we do not have any pre image, any pre image या एनी कनेक्शन, आप कुछ भी लिख दो, प्री इमेज लिख दो वो ज्यादा अच्छा लगेगा। We do not have any pre image in set first, in set first, खत्म। तो ये क्या है, देयरफॉर आर, आर नहीं एफ है शायद, हाँ, F is not, F is not, F is not कहां चला गया, F is not onto, F अपना ऑन टू नहीं है। जल्दी से कॉपी कर लो बेटा, खत्म करें। इसके बाद अपन को find inverse of F N to S where S is the range of F, ये भी अपन को करना है। जल्दी से देख लो बेटा, दूसरा क्वेश्चन, दूसरा पार्ट है, बड़ा क्वेश्चन है ये, ठीक है, इसको जल्दी से देख लो, फिर अपन इसको भी कंप्लीट करते हैं। डन है सर, डन है। तो इसको मैंने क्लियर कर दिया है बेटा। अब जो अपन को फाइंड करना है वो है find inverse of F such that N to X, जो एफ है, फंक्शन एफ है, वो एन टू एस जा रहा है, where S is the range of F, जो एस है वो एफ की रेंज है। मैं सब बताऊंगा डिटेल में, पहले, पहले आप पॉज करके खुद कोशिश करो। अभी बेटा इसका दूसरा पार्ट भी करना है अपन को। देखो दूसरा पार्ट क्या कह रहा है, find inverse of F from N to S. समझना, अभी अपन को इनवर्स भी निकालना है बेटा, ध्यान से सुनो, हमें एफ का इनवर्स निकालना है। एफ, अब देखना इन्होंने एफ जो फंक्शन इस बार दिया वो क्या है, हमें दिया गया है F function is going from N to S. बेटा एन से एस की तरफ जा रहा, एन से तो हो गया नेचुरल नंबर का सेट। अरे भाई ये एस क्या है, तो S is the range of F, जो यहां पर फंक्शन एफ था इसकी रेंज है। अब इसकी रेंज क्या है याद करो, देखो भाई यहां पर गौर से सुनना बेटा, जो यहां पर रेंज है मतलब एस जो है वो रेंज है, काहे की रेंज है भैया, F S is the range of F. तो चलो इस एफ की रेंज निकालते हैं। <clears throat> रेंज क्या होती है तुम्हें पता ही है, इनपुट डालो आउटपुट आ जाएगा, इनपुट डालो आउटपुट आ जाएगा, इनपुट डालो आउटपुट आ जाएगा, है ना। यहां पर हम एफ एक्स, गौर से हमने लिखा sir F X is equal to X square plus x plus one. अब हमें पता है जो इनपुट हमने यहां पर शुरू शुरू में डाला था वो वन था, क्योंकि भैया x जो है ना वो नेचुरल नंबर को बिलोंग कर रहा है। तो x अगर नेचुरल नंबर को बिलोंग कर रहा है तो x या तो वन हो सकता है दोस्त, या टू हो सकता है, या थ्री हो सकता है, या फोर या फाइव या सिक्स या गोज ऑन, ऐसे ही जा सकता है। <clears throat> तो एफ एक्स की जगह मैंने वन डाला तो ये आया वन का स्क्वायर वन और वन तो थ्री आ गया। एफ एक्स की जगह मैंने टू रखा बेटा तो यहां आया टू का स्क्वायर फोर, फाइव सिक्स सेवन, ये सेवन आया। एफ एक्स की जगह बेटा, एक्स की जगह मैंने थ्री रखा तो यहां आया थ्री थ्री नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, ये थर्टीन आया। ठीक है, फिर एफ एक्स की जगह मैंने फोर रखा तो ये फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ये ट्वेंटी वन आया। फिर एफ फाइव रखा बेटा तो ये क्या आया, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, थर्टी वन आया सर। ये एफ सिक्स रखा, बस सिक्स तक ही रखेंगे, ज्यादा नहीं। सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, यहां भी सिक्स रखेंगे, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और सिक्स, सिक्स सेवन फोर्टी टू, फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री आएगा सर। तो ये जो सेट आया ना, ये जो सेट बनेगा ना आउटपुट का बेटा, three comma seven comma thirteen comma twenty one comma thirty one comma forty three, ये जो आउटपुट का सेट बनेगा इसको हम रेंज बोलेंगे एफ की। ठीक है, तो रेंज ऑफ एफ क्या होगी बेटा, range of f, range of f क्या होगी दोस्त, सेट के अंदर सर लिख दो आउटपुट, सेट के अंदर लिख दो three seven thirteen twenty one, ये three seven thirteen twenty one thirty one forty three goes on dot dot dot. ठीक है सर, चाहो तो फोर्टी थ्री भी लिख दो इफ यू विश, तो लो भैया फोर्टी थ्री भी लिख दो। लो ये हो गया रेंज ऑफ एफ। तो एस जो इन्होंने बोला वो बोला रेंज ऑफ एफ है, तो एस की जगह हमें रेंज ऑफ एफ लिखना है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा अच्छा करके लिखते हैं, अच्छा बना के लिखते हैं। ठीक है सर, डन। ध्यान से सुनना, जो एफ फंक्शन है ये नेचुरल नंबर से एस पर जा रहा है। नेचुरल नंबर अपना यही है one two three four five dot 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 है ना, फोर तक ही लिख दो बस, dot dot dot, bracket close. ये हो गया एन, एरो एन से लेकर एस तक। एस क्या है बेटा, एस है range of f. Range of f हमने निकाली थ्री सेवन थर्टीन ट्वेंटी वन, ये सब चल रही है। थ्री सेवन, फिर क्या है सर थर्टीन ट्वेंटी वन, फिर क्या है sir thirty one forty three dot dot dot, ठीक है, डॉट डॉट डॉट। ये हो गए भाई कंडीशन। ठीक है, हमसे कहा गया है कि भैया इनवर्स निकालो, तो चलो इनवर्स निकाल देते हैं सर, है ना, इनवर्स निकाल देते हैं सर।
<clears throat> क्या है ना, गौर से सुनो, ये जो फंक्शन है f n to n, natural number से नेचुरल नंबर, ये ऑन टू नहीं है, ये ऑन टू नहीं है, नेचुरल से नेचुरल पे ऑन टू नहीं है ये। लेकिन यही फंक्शन, यही सेम फंक्शन नेचुरल से एस पे ऑन टू होगा, नेचुरल से सेट ऑफ एस पे ऑन टू होगा, ये बात तो तय है, हंड्रेड परसेंट होगा। अब यहां पर अगर ऑन टू हो गया, देखो वन वन तो था ही बेटा, ये ऑन टू भी हो गया, अब एस एस आ गया ना, इसका रेंज अब एन नहीं रहा, एन जब रेंज था एन टू एन तो ये ऑन टू नहीं था, जब एन से एस हो गया तब ये ऑन टू हो गया। अब सब ये ऑन टू भी हो गया, वन वन भी हो गया, तो इसका मतलब ये अपना बाइजेक्टिव हो गया, बाइजेक्टिव हो गया तो मतलब इसका इनवर्स आ सकता है। अब इसका इनवर्स निकालते हैं, ठीक है, let us work upon finding its inverse, ठीक है सर। तो समझना बात को, यहां इनवर्स कैसे निकाला जाता है सर, गौर से देखिए। <clears throat> इनवर्स कैसे निकालेंगे, I N V E R S E, inverse of f, जिसको हम एफ इनवर्स बोलते हैं ना, इसको हम कहते हैं एफ इनवर्स। कैसे आएगा सर, कुछ स्टेप्स हैं वो हमें फॉलो करने पड़ेंगे। स्टेप नंबर वन, हम पहले तो फंक्शन लिखेंगे, f x is equal to x square plus x plus one, ठीक है सर, डन। फिर एफ एक्स को हम वाई से रिमूव कर देंगे, इसकी जगह वाई लिखेंगे तो हमारे पास आ जाएगा, हमारे पास y is equal to बेटा x square plus x plus one. इतनी बात क्लियर है? यस सर। अब जैसे y is equal to something है बेटा, we have to write x is equal to something, x is equal to something बनाएंगे अपन यहां, ठीक है। अब बेटा अपन को y के इक्वल में कुछ निकालना, x के इक्वल में निकालना है, sorry, x is equal to something है ना। अब उसके लिए करेंगे क्या, ध्यान से सुनना, ये पहले मैं हटा दूं जरा, ये हटा दूं, वैसे इसका कोई काम नहीं है, इसको हटा देते हैं, ठीक है सर। अब बात समझना बेटा ध्यान से, जैसे मान के चलो अगर हमारे पास ऐसा होता y is equal to, example बता रहा हूं, x square minus two, suppose ऐसा होता, और इसको हमें x is equal to something में बनाना पड़ता तो हम टू को यहां भेजते आराम से, y minus two का प्लस टू हो जाता is equal to x square, और x से स्क्वायर हटा देते तो x is equal to plus minus under root y plus two, आराम से हो जाता, ये आ जाता, आराम से बन जाता अगर हमें डायरेक्टली करना होता तो। लेकिन यहां पर एक्स स्क्वायर प्लस एक्स है बेटा, यहां इजिली तुम नहीं बना सकते, यहां आसानी से तुम सोच लो कि मैं x is equal to something बना दूं तो वो इजिली काम नहीं हो पाएगा। यहां हमें क्लास टेंथ के एक प्रोसेस का इस्तेमाल करना पड़ेगा जिसको हम बोलते हैं quadratic formula, Shridharacharya formula, quadratic equation के रूट्स निकालने के लिए काम आता था। देखो गौर से सुनना, ठीक है, मैं फिर कह रहा हूं गौर से सुनोगे मजा आएगा। देखो इसको वहां ले लो बेटा, तो zero is equal to x square plus x plus one minus y.
अब अपन को x is equal to something चाहिए ना, हाँ सर। तो अब अपन ने क्या करा, यहां x स्क्वायर लिखा जिसके आगे हमने वन लगा दिया क्योंकि ये वन एक्स स्क्वायर है, फिर प्लस का x लिखा उसके आगे भी वन लगा दिया वन एक्स, और फिर प्लस का वन माइनस एक्स इसको ब्रैकेट में लिख दिया और इज इक्वल टू जीरो लिख दिया। सर गौर से सुनिएगा बेटा, यहां क्या किया, ये ए एक्स स्क्वायर है, कंपेयर कर दो बेटा क्वाड्रेटिक इक्वेशन से, प्लस बी एक्स और प्लस सी, तो बेटा ये ए हो जाएगा वन, ठीक है सर, बी हो जाएगा बेटा वन, ठीक है सर, सी हो जाएगा बेटा वन माइनस वाई, तो सी हो गया अपना वन माइनस वाई। डन है ये सर। अब श्रीधराचार्य फॉर्मूला या क्वाड्रेटिक फॉर्मूला क्या है सर? सर क्वाड्रेटिक फॉर्मूला कहता है x is equal to, क्योंकि x स्क्वायर है ना, minus b plus minus under root d upon two a. ये d क्या है सर? D होता है डिस्क्रिमिनेंट, इसको पहले निकाल लेते हैं अपन, ठीक है, डिस्क्रिमिनेंट निकाल लेते हैं जिसका फॉर्मूला होता है b square minus four a c. B square का मतलब है दोस्त वन, वन स्क्वायर वन रहेगा, minus four into a into c, c ये हो गया, तो ये हो जाएगा वन माइनस फोर, मल्टीप्लाई कर दें क्या अंदर, ठीक है, one minus four into one minus four, minus four into minus y plus y, तो ये हो गया y माइनस थ्री, क्या हुआ y माइनस थ्री, ठीक है, तो इसके अंदर आएगा y माइनस थ्री, क्लियर है। B square minus four a c, four one जा फोर माइनस का फोर और minus plus four y, plus four y आएगा बेटा, plus four y, four minus four into minus y, तो plus four y is equal to, ये इक्वल क्यों लगाया मैंने, हाँ ये आ गया minus four into one minus four minus four into minus y plus four y, तो ये आ गया बेटा अपना फोर वाई माइनस थ्री, ये आया अपना, ठीक है, यहां लिख देंगे। अब चलो स्टार्ट करते हैं। X is equal to बेटा माइनस बी की जगह मैंने वन लिखा, plus minus under root d की जगह बेटा मैंने under root four y minus three लिखा, upon two a, two a मतलब टू इंटू वन, ये आ गया x की वैल्यू y के टर्म्स में, इसको मैं इरेज कर रहा हूं, ठीक है, डन सर, ये आ गई x की वैल्यू y के टर्म्स में। <clears throat> समझ रहे हो? नहीं समझे? नहीं समझे क्या सर जी? ये आ गई x की value. So the value of x is equal to minus one plus minus under root plus minus under root four y minus three, four y minus three upon two, ठीक है, डन सर, ये आंसर आ गया। लेकिन एक बात ध्यान रखो, जब हम x के इक्वल में, जैसे हमने एफ एक्स को y लिखा फिर x के इक्वल में, उसके बाद लास्ट स्टेप करते थे हम, अगर आपको याद हो, x और y की जगह इंटरचेंज, x की जगह y, y की जगह x लिख दो, x की जगह y, y is equal to minus one plus minus under root four y की जगह फोर एक्स आ जाएगा, माइनस थ्री बाय टू।
बेटा ये आंसर है अपना, this is our answer. Inverse निकालना था तो ये इनवर्स अपन ने निकाल लिया, ठीक है। बस इसको अपन एफ इनवर्स लिख देंगे, F inverse x is equal to minus one plus minus under root four x minus three by two. This is our answer. जल्दी से देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि ये हो चुका है बेटा खत्म। आगे चलेंगे अब और करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। डन है क्या? पक्की बात है? यस सर, डन है। आगे चलते हैं, ठीक है, moving on to next, so that अपन बढ़िया तरीके से खत्म तो हो ही गया यार ये, ठीक है, दिस इज ऑलरेडी फिनिश्ड। चलिए सर इसको खत्म कर दिया है और ये सेशन क्लियर हो गया है। आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे, बड़े क्वेश्चन थे। आगे भी जो भी पार्ट्स आएंगे, जैसे अभी अपन ने 20 क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं, आगे आपको नेक्स्ट पार्ट मिलेगा 21 से 30th क्वेश्चन है ना, 30, 21 से 30 क्वेश्चन, फिर 31 से 40 क्वेश्चन, 41 से 50 क्वेश्चन, तो ये सारी चीजें आपको मिलती रहेंगी। लेंथी क्वेश्चंस होते हैं बेटा, इनके एक्सप्लेनेशन में टाइम लगता है, तो आई होप आप समझोगे इस चीज को। पर हाँ, अगर आप इन क्वेश्चंस के एक्सप्लेनेशन को समझने में कामयाब रहे तो आपका बहुत फायदा होगा, बिकॉज ये चैप्टर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किस पर्पस से, किस पर्सपेक्टिव से सर जी ये क्वेश्चंस, ये कॉन्सेप्ट्स हमें आगे कई चैप्टर्स में इस्तेमाल करने पड़ेंगे, डोमेन के, रेंज के, तो अच्छे से समझ लो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। इसी के साथ Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है 100% free of cost education for all the classes K twelve, that is kindergarten से class 12 तक, for English medium students of CBSE board. इसी के साथ बेटा आपको हम हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी पूरे पूरे आप कह सकते हो सिलेबस के वीडियोस प्रोवाइड कराते हैं। हिंदी मीडियम के बच्चे जो क्लास 6 से लेकर class 12 तक की किसी भी क्लास में पढ़ाई कर रहे हैं, यूपी बोर्ड के हों, MP board, Rajasthan board, Bihar board या फिर दिल्ली बोर्ड, इन 5 स्टेट बोर्ड से अगर आप रिलेटेड हैं, मैं हिंदी मीडियम वाले बच्चों से बात कर रहा हूं, तो बेटा आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप हिंदी मीडियम के बढ़िया वाले बच्चे हो तो आप हमारे हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल पर जा सकते हो, which is Magnet Brains Hindi medium, और वहां जाके आप बढ़िया शानदार वाली पढ़ाई कर सकते हो, बिल्कुल उसी फॉर्मेट में जिस फॉर्मेट में इंग्लिश मीडियम का बच्चा, cbsE का बच्चा इस चैनल पर पढ़ाई करता है, क्योंकि वहां पर भी Magnet Brains Hindi medium channel पर भी हमारी पूरी टीम काम कर रही है, वहां पर भी बहुत अच्छे फैकल्टीज हैं, सब डिटेल में आपको सारे लेक्चर्स प्रोवाइड कराते हैं। इसी के साथ बेटा जिनको नोट्स डाउनलोड करना है इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों सुन लो, जो क्लास 6 से लेकर class 12 तक cbsE बोर्ड इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई कर रहे हैं, भाई वो बढ़िया वाले क्वालिटी नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं ई बुक्स और E-Notes के फॉर्मेट में। बस वेबसाइट चेकआउट कर लेना www.magnetbrains.com या एप्लीकेशन पर चले जाना, इंस्टॉल कर लेना।
दोनों ही जगह आप देख सकते हो Grab E-Notes नाम की चीज दिख रही होगी, क्लिक करना, अपनी क्लास सेलेक्ट कर लेना बेटा, 6 से 12वीं तक की किसी भी क्लास में जिसमें भी हो तुम, सब्जेक्ट चूज कर लेना और डाउनलोड करके बढ़िया पढ़ाई करना। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then happy learning, take care, bye.